Welcome back दोस्तों, मैं अंकित विश्वकर्मा एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel DV online study में स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग रेलवे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, खासकर दोस्तों रेलवे एलपी एंड टेक्नीशियन की। दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों आपको बता दूं कि रेलवे से जो और अदर हमारी वैकेंसियां आने को हैं, जैसे कि दोस्तों RRB JE, NTPC, group D, RPF, SI और पैरामेडिकल। दोस्तों ये वीडियो और ये सीरीज हमारी रेलवे से रिलेटेड सभी एग्जामों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट होगी। दोस्तों महत्वपूर्ण दोस्तों इस बात के लिए होगी क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं कि रेलवे ने पिछले कुछ वर्षों में जितने भी एग्जाम करवाए हैं उन सारे एग्जामों में जो भी हमारे क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं सारे क्वेश्चनों को यहाँ पे हम लोग चैप्टर वाइज चैप्टर यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे हम लोग जो सॉल्व कर रहे हैं दोस्तों यूथ कमीशन टाइम्स की बुक 2024 का जो लेटेस्ट बुक है इसी का अपडेटेड बुक हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग का, आज हम लोग पार्ट 5 पढ़ेंगे। इसके पहले दोस्तों हम लोगों ने 4 पार्ट पढ़ चुके हैं। दोस्तों अगर आप दोस्तों उन चारों पार्टों को ना देखे हो तो आप हमारे चैनल पे विजिट करके दोस्तों वहां पे प्लेलिस्ट में जाइएगा, YCT reasoning 2024 नाम का हमारा प्लेलिस्ट बना है, जहां से जाकर दोस्तों आप लोग इन सारे वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि आज हम लोग कोडिंग डिकोडिंग का पार्ट 5 पढ़ेंगे और इस पार्ट में टोटल दोस्तों हम लोग 201 नंबर से लेकर के 250 नंबर तक के क्वेश्चनों को बहुत ही सिंपल और सरल तरीके से हल करना सीखेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो और ये सीरीज हमारी पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा। साथ ही दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। दोस्तों ग्रुप में जुड़ने से बेनिफिट आपको इस बात का होगा, आपको सबसे पहले दोस्तों क्या होगा, इन सारे क्वेश्चनों का अगर आप पीडीएफ चाहते होंगे तो पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। साथ में दोस्तों यदि किसी भी प्रकार की बुक का भी पीडीएफ चाहते होंगे तो उस बुक का भी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वो भी दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। और दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो हमारी रीजनिंग की क्लास होती है वो हर रोज शाम को 4 बजे होती है। तो दोस्तों आप लोग हर रोज शाम को 4 बजे हमारी क्लास को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि रेलवे के एग्जाम से रिलेटेड ये क्लास हमारी जो चल रही है, रेलवे में आने वाली जो वैकेंसियां दोस्तों या वैकेंसियां जो चल रही हैं उन सभी के लिए हमारी ये वीडियो और सीरीज हमारी बेहद ही महत्वपूर्ण होगी। और दोस्तों यदि आपका किसी प्रकार का कोई राय या सुझाव हो तो आप अपनी राय और सुझाव हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और चलिए दोस्तों हम लोग अब स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, इस पे कहा गया कि एक निश्चित कूट भाषा में प्रत्येक शब्द को एक आंकिक कूट के रूप में लिखा जाता है। तदनुसार 1875 का अर्थ बता दिया गया WOUD the round watch है। कह रहा अब 6143 का अर्थ बता दिया गया एक एक is round, और 7321 का अर्थ बताया गया वॉच ए राउंड व्हील। उस कूट भाषा में वॉच का कूट क्या होगा, ये दोस्तों देख लीजिएगा। हमारा लेटेस्ट में क्वेश्चन पूछा गया है एनटीपीसी के स्टेज 2 में 2022 में क्वेश्चन हमारा पूछा गया है। दोस्तों यहां से देख लीजिएगा, इसने बताया है सबसे पहले एक लेटर लिखा है 1875, तो हमने यहां से लिख दिया 1875 लिख दिया। और फिर यहां से देखेंगे तो देख लीजिएगा, इसको थोड़ा सा हम इरेज करके थोड़ा सा और साफ सुथरा लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा 1875, तो हमने थोड़ा सा दूर दूर करके 1875 लिख दिया। और इसका अगर कोड देखें तो हमारा लिखा क्या है यहाँ पे WOUUD, WOUUD।
और फिर आगे लिखा है the round watch ROUND watch WATCH, ये लिखा हुआ है हमारा दोस्तों, हमने ये लिख दिया। यहां से हम क्या करेंगे, अब आगे देखेंगे 6143 देख लीजिएगा, 6143 का कोड इसने क्या बताया है, कह दिया है 6143 का। यहाँ पे लिखा है ए, तो हमने ए लिख दिया, के तो यहाँ पे हमने लिख दिया CA KAEE नहीं CAKE ये लिख दिया, और फिर यहाँ पे is लिख दिया, और आगे राउंड लिखा है, हमने आगे राउंड लिख दिया। फिर 7321 तो हमने यहां से लिख दिया 7321। अब आगे इसका लिखा वॉच ए राउंड, तो हमने लिख दिया यहां से WATCH watch a round ROUND watch a round wheel. अब यहाँ पे WHEEL watch a round wheel ये लिख दिया गया। तो यहां से हमको वॉच का कोड बताना है। अब दोस्तों देख लीजिएगा वॉच शब्द हमारा पहले वाले में ये मैच कर रहा और दूसरे वाले में हमारा वॉच शब्द ये मैच कर रहा है। तो अब अगर यहां से हम इनको देखें तो वॉच और वॉच, तो यहाँ पे देखिए राउंड यहाँ भी मैच कर रहा है, राउंड यहाँ भी मैच कर रहा है। तो तीनों में अगर राउंड देख लीजिएगा, यहाँ भी राउंड हमारा शब्द है और यहाँ भी राउंड हमारा शब्द है और यहाँ भी देखेंगे तो राउंड शब्द हमारा यहाँ भी है। तो तीनों में हमारा कौन सा लेटर मैच हो जाएगा, यहाँ से देखेंगे तो तीनों में हमारा क्या मैच हो जाएगा, तीनों में हमारा एक दिख रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों ये बात पता चल गई कि हमारा जो ये राउंड शब्द है, राउंड शब्द के लिए हमारा कोड क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। ये बात आपको कंफर्म हो गई। दूसरी बात अगर हम देखें, अब यहाँ से हमको क्या पूछा, वॉच शब्द का पूछा है। तो देख लीजिएगा पहले में वॉच हमारा दोस्तों ये देख लीजिएगा, हम इसको गोलाकार से बना दे रहे हैं, वॉच हमारा ये है और ये वॉच हमारा ये है। तो पहले और तीसरे में अब देख लीजिए कॉमन क्या मिल रहा है, पहले और तीसरे में हमको यहाँ से 7 कॉमन मिल रहा है। यहाँ पे देख लीजिएगा 7 है और यहाँ भी हमारा 7 है। तो वॉच शब्द के लिए हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से वॉच शब्द के लिए हमारा 7 इस क्वेश्चन का क्या बन जाएगा, राइट आंसर 7 दिया गया है दोस्तों हमारा ए पे। तो 201 का अगर देखेंगे तो ए के साथ ये क्वेश्चन हमारा राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे दोस्तों 201 के बाद दोस्तों 202 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिएगा लिखा है एक निश्चित कूट भाषा में बिटर एस किल को पाल और टॉम लिखा जाता है और वेरी क्यूट डॉल को सा टीम टॉय लिखा जाता है और डॉल एंड किल को टॉय साइड टॉम लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में एंड को किस प्रकार लिखा जाएगा, ये भी हमारा एनटीपीसी स्टेज 2 में 2022 में बिल्कुल लेटेस्ट का क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से देख लीजिए सबसे इसने पहले लिखा है बिटर, तो हमने लिख दिया बिटर, बिटर लिख दिया, बिटर एस किल, तो यहाँ ASH और फिर यहाँ पे KIL, bitter S किल को इसमें दोस्तों क्या लिखा है दोस्तों देख लीजिए पाल और टॉम, यहाँ पे हमने लिख दिया पाल ऑड ODD और फिर टॉम TOM, ये हमने लिख दिया। फिर उसी प्रकार लिखा जाए वेरी क्यूट डॉल, अब यहाँ पे देख लीजिएगा वेरी, हमने वेरी लिख दिया, very cute QUTE QUTE very cute doll DOLL हमने ये लिख दिया। वेरी क्यूट डॉल को इसने बताया क्या लिखा जाए SAW, तो हमने यहाँ पे लिख दिया SAW लिख दिया, और टीम टॉय यहाँ पे हमने आगे लिख दिया टीम टॉय TOY लिख दिया। अब आगे देखा जाए तो आगे एक शब्द और लिखा है डॉल, हमने लिख दिया डॉल एंड किल, तो यहाँ पे हमने लिख दिया डॉल एंड किल। तो यहाँ पे डॉल एंड किल का कोड क्या लिखा जाता है, टॉय साइड टॉम। तो यहाँ पे हमने लिख दिया टॉय, फिर यहाँ पे साइड और फिर यहाँ पे टॉम। अब दोस्तों ये हमने लिख दिया। यहां से हमको एंड शब्द का वैल्यू बताना है कि एंड शब्द के लिए क्या यहाँ पे वैल्यू आएगा। देखिए यहाँ पे एंड हमारा केवल देखा जाए तो तीसरे वाले में एंड ये है, तो सबसे पहले अगर तीसरे वाले से हम डॉल और किल को हटा दें तो डॉल कैसे हटा पाएंगे। देखिए ये डॉल हमारा ये तीसरे वाले में दिया गया है और ये डॉल हमारा दूसरे वाले में दिया गया है, तो दूसरे और तीसरे वाले से कॉमन शब्द देख लीजिएगा क्या है। दूसरे और तीसरे वाले से अगर हम देखेंगे तो कॉमन शब्द हमारा हो जाएगा टॉय। यहां से देख लीजिएगा हमने टॉय शब्द ये लिख लिया और टॉय शब्द ये लिख लिया, तो कुल मिला के हमको ये बात पता चल गई कि डॉल का कोड हमारा टॉय हो गया। अब अगर किल का देखें, देख लीजिएगा किल को हम गोलाकार से हम इसको बना देते हैं और यहां से किल हमारा पहले वाले में किल है, यहां भी गोलाकार बना दिया, तो पहले और तीसरे में देख लीजिएगा हमारा क्या बन जाएगा दोस्तों, यहाँ पे टॉम शब्द हमारा जो हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा किल के लिए हो जाएगा। तो यहां से देख लीजिए हमने किल का ये बना दिया। अब बचा यहाँ पे क्या, एंड बचा, तो ये एंड के लिए यहाँ पे क्या बच रहा, साइड बच रहा, तो इसका मतलब दोस्तों एंड का कोड हमारा क्या हो जाएगा, एंड का कोड हमारा यहाँ से साइड हो जाएगा। साइड हमारा देखिए दिया गया है सी पे, तो 202 का हमारा सी के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 202 के बाद दोस्तों 203 नंबर, और दोस्तों 203 नंबर में देख लीजिएगा दिया गया है क्वेश्चन में एक निश्चित कूट भाषा में रेड फैंसी लाइट को TKMDBH लिखा जाता है। उसी प्रकार कर रहा है टोमेटोज are red को MDNG, और फिर यहां से दोस्तों देख लीजिएगा MDNG, और ये हमारा क्या हो जाएगा, इसके लिए हो जाएगा ये LS, यानी LS लिखा जाता है। इसको आप थोड़ा सा कम समझ में आ रहा हो तो आप लिख लीजिएगा LS। ये क्या है दोस्तों हमारा LS, LS लिखा जाता है। तो उसी कोड भाषा में रेड के लिए प्रयुक्त कूट निम्न में से कौन होगा, रेड के लिए हमको बताना है दोस्तों, देख लीजिएगा। अब अगर यहां से देखा जाए, देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे, अब हम इसको लिखेंगे नहीं क्योंकि हमारा सीधा सीधा लिखा है, ऑलरेडी हमारा दूसरे में रेड ये है और पहले वाले में रेड हमारा ये है, तो पहले और दूसरे में अगर कॉमन देखेंगे तो देख लीजिए हमारा क्या हो जाएगा, ये MD शब्द यहाँ भी है और MD शब्द हमारा यहाँ भी है, तो रेड के लिए हमारा कोड क्या हो जाएगा, यहां से हमको पता चल गया कि रेड का कोड हमारा हो जाएगा MD। तो MD हमारा यहाँ पे देख लीजिएगा दिया गया है D पे, तो D हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा। ये हमने स्मॉल लेटर में लिख दिया था इसलिए हमने कैपिटल लेटर में लिखा है तो कैपिटल लेटर में लिख दिया। यानी रेड के लिए MD हो जाएगा, MD हमारा D पे दिया गया है, तो 203 का हमारा D के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट बन जाएगा। ये भी हमारा NTPC stage 2 के 2022 में क्वेश्चन हमारा पूछा गया है। आगे देखेंगे हम लोग 203 के बाद दोस्तों 204 नंबर, यहां से देख लीजिए इसमें दिया गया है यदि किसी निश्चित कूट भाषा में बाल को ओबे कोमा लॉर्ड गोल्फ लिखा जाता है तो उसी भाषा में काइट को कैसे लिखा जाएगा। अब यहाँ पे देख लीजिएगा, इसने बात ये कही है कहा यदि बाल को, यानी कि बाल शब्द जो है बाल को ये लिखा जाता है, देख लीजिए यहाँ पे बाल तो BALL हमने ये लिख लिया। अब बाल को इसने ये बताया कि यहाँ पे क्या लिख दिया जाए, ओबे यानी कि OBEY, तो यानी कि बॉल को अगर हम देखें यहाँ पे हो जाएगा OBEY, ये हो गया। और फिर आगे कॉमा, तो यहाँ पे हम आगे लिख देते हैं COMA लिख देते हैं कॉमा, फिर आगे लिखें तो LORD Lord, फिर आगे लिखें तो गल्फ हमारा GUL और उसके आगे हमारा L के आगे हमारा हो जाएगा F, ये हो जाएगा। तो अब यहां से देख लीजिएगा ये जो हमारा इतना हो गया ये गल्फ हो गया। अब यहाँ पे कहा गया है उसी प्रकार काइट को कैसे लिखा जाएगा, हमको काइट का बताना है कि काइट को कैसे लिख दिया जाएगा। तो यहां से अगर देखा जाए, देख लीजिएगा बाल शब्द जो हमारा लिखा था तो बाल में यहाँ पे इसने ये किया है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो बाल में हमारा देख लीजिए बी शब्द यहाँ पे मैच हो रहा है और ए शब्द हमारा यहाँ पे मैच हो रहा है और एल शब्द हमारा यहाँ मैच हो रहा है, एल शब्द हमारा यहाँ मैच हो रहा है, यानी कि चारों लेटरों में हमारे ये सारे एक एक लेटर मिले, मतलब क्या हो रहे हैं दोस्तों, सम्मिलित है या इनका मिलान हो रहा है, आप ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार देख लीजिए काइट शब्द जो हमारा लिखा है ये KITE kite, KITE, इस काइट शब्द का देख लीजिए यहाँ पे कहां कहां पे इनका ये सारे लेटर इसमें मिल रहे हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए के, तो के इसमें देख लीजिए कौन से लेटर पे हमारा मिल रहा है, किसी में के हमारा मिल रहा है तो दोस्तों यहां से अगर देखेंगे तो के हमारा सभी में पहले लेटर में सभी में के मिल जाएगा। फिर आई देख लीजिए, आई दूसरे वाले में भी मिल जाएगा, यहां भी मिल जाएगा, यहां भी मिल जाएगा, यहां भी मिल जाएगा। फिर देखिए टी, इन तीनों में टी मिल जाएगा। फिर ई, तो देखिए यहां भी ई मिल जाएगा और यहां भी ई मिल जाएगा, यहां भी ई मिल जाएगा, लेकिन इसमें हमारा ई नहीं मिलेगा। तो बी को तो आप पहले ही कैंसिल कर दीजिए। जब बी को आप पहले ही कैंसिल कर देंगे तो अब आपको देखना क्या है कि यहां से देख लिया जाए अगर, तो अब हम करना क्या है, यानी कि अब इसमें तो हम कंफ्यूजन हो रहे हैं कि यानी कि अब इन तीनों में से कौन सा राइट हो सकता है। तो मैं आपको राइट करने का तरीका बता रहा हूं, देख लीजिएगा यहाँ पे बी हमारा कौन से लेटर पे मिला है, बी हमारा दूसरे वर्ड पे मिला है, और यहाँ पे ए हमारा चौथे पे मिला है, और यहाँ पे एल हमारा पहले पे मिला है, और फिर ये एल हमारा तीसरे पे मिला है। अब दोस्तों अब यही काम आगे भी देख लीजिएगा, के जो मिलेगा दूसरे पे मिलना चाहिए, तो सभी में के हमारा दूसरे पे है। फिर आगे जो आई है वो चौथे लेटर पे मिलना चाहिए, तो आई देखिए यहां भी चौथे पे है और यहां भी चौथे पे है, यहां भी चौथे पे है, तो आई तक तो सही हो गया। अब आई के बाद अगर देखेंगे टी, तो टी हमारा देख लीजिएगा अगला लेटर यहाँ पे तीसरा वाला लेटर हमारा एक नंबर पे है, तो यहाँ पे आपको एक नंबर पे टी मिलना चाहिए। एक नंबर पे आपको तीसरे में देखिए एक नंबर पे टी यहाँ पे मिल गया, यहाँ भी इसमें तो गलती है, टी यहाँ भी मिल गया और टी यहाँ भी मिल गया, तीनों में हमारा एक नंबर पे टी भी मिल गया। अब आगे देखेंगे तो ये जो हमारा ई है तो ई तीसरे तीसरे लेटर पे मिलना चाहिए, तो तीसरे लेटर पे मिलेगा। देख लीजिएगा यहां से हमारा देख लीजिएगा टी हमारा तीसरे नंबर पे ये भी है और तीसरे नंबर पे इसमें तो नहीं है, तो ये हमारा सी भी गलत हो जाएगा। और आगे देखेंगे ऊपर वाले में तीसरे नंबर में हमारा क्या मिलना चाहिए दोस्तों, तीसरे नंबर में ई मिलना चाहिए, तो यहाँ पे तीसरे नंबर पे हमारा टी दिया गया है, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। इसका मतलब हमारा राइट कौन सा हो जाएगा, 204 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। यानी कि स्काई SKY और फिर ब्रेन BRAI और N brain, और टेबल यहाँ पे TABLE table, और यहाँ पे गो GOE और फिर आगे S, ये हो जाएगा। अब देख लीजिएगा यहाँ पे देख लीजिएगा दूसरे नंबर पे हमारा मिल रहा है, फिर चौथे नंबर पे मिल रहा है, फिर यहाँ से देखेंगे तो पहले नंबर पे मिल रहा है, और फिर यहाँ पे देखेंगे तो आपको ये तीसरे नंबर पे मिल रहा है। तो जो जो ऊपर सारे लेटर जिस जिस पद पे मिल रहे थे, जिस जिस नंबर पे मिल रहे थे, वही वही नंबर पे हमारा यहाँ पे देख लेना है। तो यहाँ पे हमारा 204 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। होप सो दोस्तों आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर दोस्तों आपके क्वेश्चन में कोई भी कंफ्यूजन या प्रॉब्लम आ रही हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए आगे हम लोग देखेंगे 204 के बाद दोस्तों 205 नंबर, और यहाँ से देख लीजिएगा इस पे ये दिया गया है, इस पे कहा गया है कि यदि कूलर को भोजन कहा जाता है। अब दोस्तों देख लीजिए कूलर को इसने क्या कह दिया, कूलर को भोजन कहा जाता है, भोजन को गुलाब कहा जाता है, और गुलाब को रेस्टोरेंट कहा जाता है, और रेस्टोरेंट को नटखट कहा जाता है, तो आदमी क्या खाएगा। अब दोस्तों देख लीजिएगा आदमी तो भोजन खाता है, तो यहाँ पे क्या कहा गया, देखिए भोजन को गुलाब कहा जाता है, यानी कि आदमी क्या खाएगा, गुलाब खाएगा, यानी कि गुलाब हमारे क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। भोजन को इसने देखिए यहाँ पे कहा ना भोजन को गुलाब कहा जाता है, तो यानी कि आदमी क्या खाएगा, आदमी भोजन खाता है, लेकिन भोजन का नाम क्या नाम बदल दिया गया, गुलाब कह दिया गया। तो यहाँ पे 205 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए ये भी दोस्तों देख लीजिए हमारा एनटीपीसी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे 205 के बाद दोस्तों 206 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा आप, इस पे दिया गया है कि एक निश्चित कूट भाषा में फास्ट को BTUG लिखा जाता है और RIPE को SQFJ लिखा जाता है, तो लब को PWFM लिखा जाता है, तो टेबल को UBCFM लिखा जाता है। तो उस भाषा में ई के लिए प्रयुक्त कूट क्या है, हमको ई के लिए प्रयुक्त कूट बताना है। तो देख लीजिएगा यहां से अगर हम देखें तो इसने जो सबसे पहले क्या लिखा है दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पे लिखा सबसे पहले फास्ट, तो हम FAS और T, fast के लिए इसने बताया, यहाँ पे बताया B और फिर आगे T और फिर यहाँ पे U और फिर यहाँ पे G, हमने अलग अलग लेटर लिख दिया क्योंकि एक सिंगल लेटर का पूछा है। फिर आगे देखेंगे राइप शब्द लिखा तो RI और यहाँ पे हमने P और फिर आगे लिख दिया E, राइप को यहाँ पे लिख दिया S, S के नीचे फिर Q, Q के आगे फिर हमारा F, F के आगे हमारा हो जाएगा J हो जाएगा। फिर लव, अब लव में देखा जाएगा तो L O V और E, love का हमारा हो जाएगा PW, यहां से देखा जाए तो PW तो हमारा हो जाएगा PWFM, तो यहाँ पे हमने रख दिया FM रख दिया। आगे देखेंगे हमारा टेबल जो शब्द लिखा है देख लीजिए T A B और B L L L के आगे दोस्तों ई। टेबल को यहाँ से इसने बताया UBC, तो हमने लिख दिया UB, हमने B लिख दिया, UBC हमने आगे C लिख दिया, UBC F, F के बाद दोस्तों हमारा M आ जाएगा। ये बात हो गई। अब यहां से आगे अगर हम देखेंगे तो अब यहां से देख लीजिए क्या हम कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। यहां से हमको पूछा क्या गया है, ई के बारे में पूछा गया है, ये ई का लिए प्रयुक्त कोड बताना है। तो देख लीजिएगा ई के लिए अगर हम देखेंगे तो ई हमारा देख लीजिएगा यहाँ पे कॉमन किसमें किसमें मिल रहा है, ई हमारा दूसरे और तीसरे में ई कॉमन मिल रहा है, दूसरे और तीसरे में देख लीजिएगा, दूसरे और तीसरे में और कोई लेटर मिल रहा नहीं मिल रहा, तो दूसरे और तीसरे में देख लीजिए यहाँ से कॉमन लेटर हमारा क्या मिल जाएगा, एफ शब्द मिल जाएगा। तो ये जो एफ मिल जाएगा यही हमारा क्या हो जाएगा, ई का हमारा राइट आंसर हो जाएगा एफ, यानी कि ऑप्शन नंबर 206 का ए के साथ ये क्वेश्चन हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल राइट बन जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे 206 के बाद दोस्तों 207 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा कहा गया कि एक निश्चित भाषा में GJL को GJLTUO और CBM का अर्थ है it is car है, यानी कि it is car. और QAZ GJL और KJH का अर्थ है he is Ram, CBM और KJHOIU का अर्थ है राम हैज कार। तो इस भाषा में इट का अर्थ हमको बताना है। दोस्तों देख लीजिएगा इट का अर्थ हमको बताना। सबसे पहले देख लीजिएगा इट हमारा यहाँ पे पहले वाले में प्रयोग किया गया है, तो अब हम यहाँ से क्या कर लेंगे, सबसे पहले देख लीजिएगा इज हमारा पहले वाले में ये दिया गया है और इज हमारा दूसरे वाले में ये दिया गया है, तो पहले और दूसरे वाले में हम कॉमन देख लेंगे। तो हमारा यहाँ पे पहले और दूसरे में क्या हो जाएगा, GJL हो जाएगा और यहाँ पे भी GJL हो जाएगा। फिर आगे देखेंगे यहाँ पे ये हमारा इज का तो ये निकल आया। अब यहाँ से अगर देखेंगे तो हमारा ये हो जाएगा राम शब्द का हमारा देख लीजिए राम हमारा यहाँ से निकल आएगा, नहीं राम नहीं, हमको कार का निकालना है, ठीक है ना। तो यहां से हम कार का निकाल दें और तो ये जो हमारा हो जाएगा कार शब्द का, तो यहां से देख लीजिएगा कार, कार का हमारा पहले वाले में ये हमारा हम गोलाकार बना देते हैं और दूसरे ये कार हमारा यहां से ये दिया गया है, तो पहले और तीसरे में देख लीजिए कॉमन क्या मिल रहा है, तो पहले में हमारा देखिए CBM और तीसरे वाले में भी CBM ये मिल गया, तो अब ये दो निकल गए। तो यहाँ पे इट के लिए क्या बचा, अब इट के लिए हमने यहां से क्या निकाल लिया दोस्तों, इट के लिए हमने निकाल लिया यहां से TTUUO निकाल लिया, यानी कि ऑप्शन नंबर देखें तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट क्या हो जाएगा, TUO बन जाएगा। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नहीं दिए गए हैं, दिया गया था लेकिन यहाँ पे ऑप्शन रखने में दोस्तों क्या था, मिसप्रिंट हो गया होगा, तो यहाँ पे आप समझ लीजिएगा 207 का हमारा TUO हमारा इस क्वेश्चन का क्या बन जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। यहाँ पे 207 के बाद दोस्तों 208 नंबर, और 208 नंबर क्वेश्चन हमारा ये दिया गया है।
दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि एक निश्चित कूट भाषा में 95 का अर्थ है एस्टिमेटेड टाइम और 469 का अर्थ है स्पेस एंड टाइम है और 65 का अर्थ है एस्टिमेटेड स्पेस। तो उसी कूट भाषा में निम्नलिखित में से किस संख्या का अर्थ स्पेस है, हमको स्पेस का अर्थ बताना है। दोस्तों देख लीजिए कि हमारा आरआरबी एनटीपीसी के 25 जनवरी 2021 के शिफ्ट फर्स्ट के स्टेज फर्स्ट में हमारा क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से अगर हम देखें तो सबसे पहले देख लीजिए हमारा कितना लिखा है, 9 और लिखा, फिर यहाँ पे हमारा 5 लिखा है। तो इसको अगर हम देखें तो यहां से हमारा हो जाएगा एस्टिमेटेड, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एस्टिमेटेड मेटेड, तो यहाँ पे हम लिख दिया एस्टिमेटेड और टाइम, यहाँ पे हम आगे बढ़ा देंगे, हम लिख देंगे एस्टिमेटेड टाइम। अब आगे देखेंगे तो हमारा लिखा 4 6 और फिर आगे लिखा है 9, इसका अर्थ लिखा है स्पेस, तो हमने यहाँ से लिख दिया स्पेस एंड टाइम, हमने यहाँ पे लिख दिया स्पेस एंड यहाँ पे लिख दिया टाइम। फिर उसके बाद अगर देखेंगे तो 6 और 5, तो 6 और 5 का देख लीजिए यहाँ पे क्या लिखा है, इसका लिखा है एस्टिमेटेड स्पेस लिखा है, तो हमने लिख दिया यहाँ से एस्टिमेटेड स्पेस, हमने ये लिख दिया। अब अगर आगे हम देखें तो हमको निकालना क्या है दोस्तों, स्पेस का कोड निकालना है। तो यहां से देख लीजिएगा स्पेस कहां कहां पे दिया गया है। तो सबसे पहले अगर देखें तो स्पेस हमारा यहाँ पे दूसरे वाले पॉइंट पे ये स्पेस दिया गया है और तीसरे वाले पॉइंट पे हमारा ये स्पेस दिया गया है। तो दूसरे और तीसरे में देखेंगे हमारी संख्या कौन सी कॉमन हो जाएगी, तो यहां से कॉमन हो जाएगा हमारा 6, यहां से भी कॉमन हो जाएगा और 6 हमारा यहां से भी कॉमन हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के स्पेस शब्द का हमारा जो ये नंबर आ जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों 6, 6 हमारा दिया गया है यहाँ पे ए पे, तो 208 का हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे यहाँ पे 208 के बाद दोस्तों 209 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है कि एक विशेष कूट भाषा में शार्क्स are fish को @ हैज MT लिखा जाता है और फिश ईट फूड को LUMTAK लिखा जाता है। फिर उसके बाद शार्क्स ईट फिश को MTAK और @ लिखा जाता है। तो उस कूट भाषा में शार्क के लिए प्रयुक्त कूटबद्ध क्या होगा या कूट शब्द क्या होगा, ये हमारा एनटीपीसी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है। यहां से देख लीजिएगा यहाँ पे लिखा है शार्क्स, तो हमने यहां से लिख दिया शार्क्स are fish, यहाँ पे हमने लिख दिया आर फिश, यहाँ पे हमने लिख दिया शार्क्स are fish. तो इसका कोड इसने क्या बता दिया गया है, इसका कोड बताया है, इसका यहां से देख लीजिएगा इसका कोड ये बताया है @ the rate, तो यहां से हम लिख देंगे दोस्तों क्या @ the rate, फिर हैज, तो यहां से हमने लिख दिया @ the rate और फिर यहाँ पे हमारा हैज बना है, हमने हैज बना दिया। और फिर उसके बाद आगे देखें तो MT, ये हमारा हो जाएगा अगला वर्ड MT, यानी कि @ the rate हमारा अलग वर्ड है और यहाँ पे हैज हमारा अलग शब्द ये है और यहाँ पे MT हमारा तीसरा हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया।
अब इस प्रकार देखें तो हमारा आगे वाला जो दूसरा लिखा है, यहाँ पे लिखा है फिश ईट फूड, यहाँ पे हमने फिश ईट और यहाँ पे हमने लिख दिया फूड। अब यहाँ से देखें तो इसका हो जाएगा हमारा लू, तो LU, फिर यहाँ पे देखें MT, MT के बाद फिर हमारा यहाँ पे AK, ये हमने AK रख दिया। फिर आगे लिखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे लिखा है हमारा सार्क्स, हमने लिख दिया सार्क्स ईट, तो यहाँ पे हमने लिख दिया ईट फिश, तो हमने सार्क्स ईट फिश ये लिख दिया। और आगे अब यहाँ से देखें तो इसका कोड लिखा है हमारा MTAK, MTAK, फिर यहाँ पे @। तो हमको सार्क्स का कोड बताना है कि सार्क्स का कोड क्या हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से अगर देखेंगे तो सबसे पहले अगर आप यहाँ से ये कह लीजिएगा, देखिए यहाँ पे फिश, देखिए सबसे पहले हमारा फिश यहाँ पे ये लिखा हुआ है और फिश हमारा यहाँ पे ये लिखा हुआ है और फिश हमारा यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तीनों में हमारा फिश मिल गया, तो तीनों में लेटर देख लीजिएगा हमको क्या कॉमन मिल रहा है। MT यहाँ से भी दोस्तों देख लीजिए मिल रहा है, MT हमको यहाँ से भी मिल रहा है और MT हमको यहाँ से भी मिल रहा है। तो आपको पता हो गया दोस्तों फिश का जो हमारा कोड हो जाएगा वो हो जाएगा MT। हमको फिश का तो बताना नहीं, हमको बताना है सार्क का। अब दोस्तों देख लीजिएगा सार्क शब्द हमारा ये यहाँ से हमने इसको गोलाकार में भर दिया और यहाँ से भी हमने गोलाकार में भर दिया। सार्क हमारा पहले और तीसरे में दिया गया है, तो पहले और तीसरे में यहाँ से देखें तो यहाँ पे पहला और तीसरा में हमारा सार्क यहाँ पे देख लीजिए क्या दिया गया है। तो पहला हमारा शब्द यहाँ से हो जाएगा, यहाँ पे देखिए @ यहाँ पे हमारा ये है और यहाँ भी हमारा @ ये दिया गया है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे हमारा सार्क शब्द जो दिया गया है इसका हो जाएगा @। तो @ हमारा सी पे दिया गया है, तो 209 का हमारा सी के साथ एक क्वेश्चन हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 209 के बाद दोस्तों हम लोग 210 नंबर क्वेश्चन, और यहां से देख लीजिएगा दिया गया है, कहा गया किसी विशिष्ट कोड भाषा में राम वर्क there को HU यानी हुज TYO TRE के तौर पर लिखा जाता है। सीमा स्टडी there को NOEDOWTRE के तौर पर लिखा जाता है और राम स्टडी here को HUGE और DOW और TRY के तौर पर लिखा जाता है। तो इसी भाषा में राम देयर और सीमा वर्ग को क्रमशः किस तरह लिखा जाएगा, ये बात बतानी है हमको। ये दोस्तों हमारा NTPC के 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से देख लेते हैं, सबसे पहले इसमें देखिए यहाँ पे लिखा है राम, हमने लिख दिया राम, राम वर्क there, तो हमने यहाँ से लिख दिया राम, आगे लिख दिया वर्क, वर्क के आगे हमने लिख दिया दोस्तों देयर. तो इसका कोड इसने क्या लिख दिया है, HU HUGE, हमने ये लिख दिया और फिर आगे TYO, तो हमने लिख दिया TYO, और उसके बाद अगर आगे हम देखें TYO, फिर लिखा है TRE, तो हमने लिख दिया TRE, ये हो जाएगा।
फिर आगे हम यहाँ से देख लेंगे, थोड़ा सा इसको और साफ सफाई से अगर लिखें दोस्तों तो ताकि आगे अभी आपको पढ़ने में समझ में भी आए। तो यहाँ से देख लीजिए कि आगे लिखा TRE, तो हमने यहाँ पे लिख दिया TRE लिख दिया। फिर आगे भी यहाँ से देख लीजिएगा अगला वर्ड हमारा लिखा सीमा स्टडी there, तो हम यहाँ से लिख देंगे सीमा, हमने यहाँ पे लिख दिया सीमा स्टडी there, तो STUDY study there, THERE Seema study there को अगर हम देखें तो NOE, तो हमने यहाँ से लिख दिया NOE, ये हमने NOE comma कर दिया। फिर दूसरा लिखा है DOW, फिर आगे लिखा है TRE, ये हो गया, हमने यहां से ये लिख दिया। फिर आगे देखेंगे कह रहा है राम स्टडी here, तो इसके लिए देख लेते हैं, यहाँ पे हम लिख देंगे Ram study STUDY here HERE, तो राम स्टडी here के लिए लिखा है HUGE, तो HUGE DOW DOW TRY, तो TRY हमने लिख दिया। अब कह रहा तो इसी भाषा में राम देयर और सीमा वर्ग को क्रमशः किस तरह लिखा जाएगा, हमको बताना है राम देयर का और सीमा वर्ग का बताना है। तो यहां से देख लिया जाएगा राम देयर, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो देख लीजिएगा यहाँ पे हमारा देयर शब्द ये यहाँ पे हमारा मैच हो रहा है, ये देयर, हमने ये देयर का ये लिख दिया और यहां से भी हमारा दूसरे से देयर शब्द हमारा ये मैच हो रहा है। दोनों में अगर हम देखेंगे तो दोनों में हमारा TRE ये मैच हो गया और यहां से भी हमारा TRE ये मैच हो गया। तो कुल मिलाकर के यहां से हमको पता चल गया THERE का कोड हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे देयर का कोड TRE हो जाएगा। ये बात हो गई। अब आगे अगर हम देखें तो यहां से देख लीजिएगा आगे हमारा, अब देयर का तो हमने निकाल लिया, अब राम का देखा जाए दोस्तों तो राम हमारा देख लीजिएगा पहले में हमारा ये यहाँ पे राम ये मौजूद है और तीसरे वाले में राम हमारा ये मौजूद है। तो पहले और तीसरे में यहाँ पे HUGE देख लीजिए हमारा ये मौजूद है, HUGE हमारा ये मौजूद है। तो यहां से हमको पता चल गया कि राम का हो जाएगा HUGE, ये हो जाएगा। अच्छा ये बात हो गई यहां से। अब आगे अगर देखें तो सीमा कब निकाला जाए दोस्तों, तो सीमा देखिए, सीमा और वर्क, सीमा वर्क, देखिए वर्क शब्द का हमारा दोस्तों यहां से देख लीजिए मिल जाएगा, ये वर्क का हमारा यहां से निकल के आ गया। तो वर्क का देख लीजिए यहाँ पे क्या बचा, TYO, यहाँ पे हमने लिख दिया TYO लिख दिया। अब बचा हमारा कौन दोस्तों, सीमा बचा। अब देखिए STD STD दोनों में मिल रहा है, तो दोनों में हमारा यहाँ पे कॉमन क्या हो जाएगा, ये हमारा DWO DWO ये दोनों में कॉमन हो जाएगा, यहाँ से ये STD के लिए हो जाएगा। बचेगा इस जगह पे क्या, NOE बचेगा, तो ये हमारा हो जाएगा सीमा का, तो सीमा का हमारा कोड क्या हो गया, NOE हो जाएगा। अब हमको देख लीजिए बताना क्या है, इसके कहने का मतलब ये था राम देयर, तो राम देयर यानी राम का हमारा HUGE हो जाएगा, देयर का हमारा हो जाएगा TRE हो जाएगा, ये हो जाएगा।
और दूसरा हमारा यहाँ पे लिख देंगे सीमा वर्ग, सीमा वर्ग का तो हो जाएगा NOE और T, और फिर यहाँ पे हमारा TYO ये हो जाएगा। तो यहां से देख लीजिए इस टाइप से हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। और यहाँ पे अगर इसको हम देखें तो ये हमारा क्वेश्चन कौन सा राइट हो जाएगा, हुज ट्री, यानी कि ये हो जाएगा NOETYO, ये हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। यानी 210 का अगर हम देखें तो 210 का हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे देखेंगे 210 के बाद दोस्तों हम लोग 211 नंबर, और यहां से देख लीजिए 211 नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि यदि पश्चिम को दक्षिण, दक्षिण को पूरब, पूरब को उत्तर और उत्तर को पश्चिम कहा जाता है तो सूर्योदय किस दिशा में होगा। तो दोस्तों देख लीजिएगा ये कहीं ना कहीं हमारा ये दिशा यानी कि डायरेक्शन वाले चैप्टर का क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कोडिंग डिकोडिंग चैप्टर में। चलिए ठीक है, फिर भी हम लोग इसको हल करते हैं। यहाँ पे देख लीजिएगा इसका जो दिशा का चार्ट होता है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे ये होता है पूरब होता है, ये हमारा पश्चिम होता है, ये हम उत्तर होता है और ये हमारा दक्षिण होता है। अब इसने कहा है यदि पश्चिम को दक्षिण, पश्चिम जहां पे होगा उसको क्या कह दिया जाए, इसको कह दिया जाए दक्षिण कह दिया जाए पश्चिम को। फिर आगे यदि पश्चिम को दक्षिण, दक्षिण को पूरब कह दिया जाए तो दक्षिण ये हमारा है, इसको हम क्या कह देंगे, इसको हम पूरब कह देंगे। अब पूरब को उत्तर कहा जाएगा तो इसको हम क्या कह देंगे, इसको हम उत्तर कह देंगे। और उत्तर को पश्चिम यानी कि ये हमारा उत्तर है, इसको हम कह देंगे दोस्तों पश्चिम कह देंगे। तो यहाँ से हमने पश्चिम लिख दिया। तो कह रहा है सूर्योदय किस दिशा में उगेगा, सूर्योदय हमारा पूरब में उगता है, तो यानी कि अब पूरब दिशा हमारी कौन सी बन गई, उत्तर दिशा बन गई है। तो सूर्योदय हमारा उत्तर दिशा में उगेगा, यानी कि उत्तर दिशा हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। 211 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या बन जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 212 के बाद, 211 के बाद दोस्तों 212 नंबर क्वेश्चन। यहां से देख लीजिए दिया यह गया है कि एक विशिष्ट कूट भाषा में टुमारो you see को LAETVI लिखा जाता है, RU late को ETJUFA लिखा जाता है, टुमारो कम लेट को SIVIFA लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में आर को कैसे लिखा जाएगा। तो यहां से अगर हम देखें तो ये भी दोस्तों हमारा NTPC 2021 के फर्स्ट स्टेज के CBT में क्वेश्चन हमारा पूछा गया है। यहां से देख लीजिएगा, इसने सबसे पहले बता दिया गया है टुमारो, तो TOMORROW, tomorrow, tomorrow you see, तो हमने लिख दिया टुमारो you, आगे लिख दिया सी। इसको क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है दोस्तों LA लिखा जाता है, फिर आगे ET लिखा जाता है, फिर आगे हमारा VI लिखा जाता है। फिर आगे और देखेंगे are you late, अब देखिए are you late को क्या लिखा जाता है, तो are you late को अगर हम देखें, are you late को हम लिखेंगे ET लिखेंगे और फिर यहां से JU लिखेंगे और फिर यहाँ पे हम FA लिखेंगे।
फिर आगे टुमारो कम लेट, यहां से देख लीजिए TO और यहाँ पे MORROW, tomorrow come late, तो इसको हम क्या लिख देंगे, टुमारो कम लेट को यहां से टुमारो कम लेट को हम लिख देंगे SI SI VI VI, फिर FA, तो हम लिख देंगे FA। तो यहां से हमको बताना क्या है, तो उसी कूट भाषा में आर को कैसे लिखा जाएगा, हमको आर को बताना है। तो ये जो आर है इसका हमको निकालना है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम देखें, देख लीजिए पहले हम यू को निकाल के बाहर फेंकें और फिर लेट को निकाल के बाहर फेंकें, तो हमारा आर का जो बचेगा वही उसका राइट आंसर बन जाएगा। तो देखिए यू हमारा पहले और दूसरे में मैच हो रहा है, तो पहले और दूसरे में देख लीजिए हमारा क्या मैच हो रहा है, ET शब्द यहाँ पे भी है और ET शब्द हमारा यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे हमको ये पता चल गया कि यू का कोड जो होगा वो ET होगा। अब देखेंगे लेट, लेट शब्द हमारा देख लीजिए दूसरे में ये दिया गया है और लेट शब्द हमारा तीसरे में ये दिया गया है। तो दूसरे और तीसरे में कॉमन देख लीजिएगा, तो दूसरे और तीसरे में हमारा कॉमन यहाँ से देख लीजिएगा ये FA यहाँ भी है, FA यहाँ भी है। तो कुल मिलाकर के हमारा लेट शब्द का कॉमन वर्ड क्या निकल के आ गया, FA निकल के आ गया। अब हमको आर का निकालना था दोस्तों, देख लीजिएगा आर का ये बचा और आर का यहाँ पे क्या बचा, JU बचा। तो कुल मिलाकर के आर का हमने निकाल लिया, JU निकल के आ गया। तो JU हमारे इस क्वेश्चन में क्या बन जाएगा, राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर देखें तो JU हमारा सी पे मौजूद है, तो 212 का हमारा सी के साथ क्वेश्चन हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 212 के बाद दोस्तों 213 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया ये गया है, कहा गया है यदि किताब को कलम कहा जाता है, किताब जो है उसको क्या कह दिया जाए दोस्तों, कलम कह दिया जाए। और कलम को गेहूं कहा जाता है, गेहूं को कुर्सी कहा जाता है, और कुर्सी को कप कहा जाता है, और कप को पुस्तक कहा जाता है, तो खाने के लिए इनमें से किसका प्रयोग होगा। अब दोस्तों खाने के लिए हम गेहूं का प्रयोग करते हैं, इसने क्या कहा है, कलम को गेहूं कहा जाता है और गेहूं को कुर्सी कहा जाता है, तो खाने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे दोस्तों, कुर्सी का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, खाने के लिए दोस्तों हम गेहूं को प्रयोग करेंगे। तो गेहूं को किसने क्या बताया, गेहूं को कुर्सी कहा जाता है, तो खाने के लिए हम क्या करेंगे, कुर्सी का प्रयोग करेंगे, कुर्सी का प्रयोग किया जाएगा, कुर्सी का प्रयोग किया जाएगा। अब दोस्तों यहां से देख लीजिएगा, अब हमारा कुर्सी शब्द हो जाएगा, कुर्सी हमारा यहां से देख लीजिए कहां पे दिया गया है, ए पे, तो 213 का हमारा ए के साथ ही क्वेश्चन हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 213 के बाद दोस्तों हम लोग 214 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा 214 नंबर क्वेश्चन पे दिया गया है, इस पे ये कहा है <clears throat> कि यदि सेब को शैम्पू कहा जाता है, शैम्पू को दूध कहा जाता है, और दूध को कलम कहा जाता है, कलम को बाल कहा जाता है और बाल को सेब कहा जाता है, तो पीने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाएगा? अब दोस्तों देख लीजिएगा, सेब तो आप पिएंगे नहीं, ना तो शैम्पू पिएंगे। यहाँ पे शैम्पू को दूध कहा जाता है, दूध को कलम कहा जाता है, कलम को बाल कहा जाता है, बाल को सेब कहा जाता है। तो दूध पीने के काम आता है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्या कहा, दूध को कलम कहा जाता है। तो पीने के लिए आप क्या प्रयोग करेंगे दोस्तों? कलम का प्रयोग करेंगे। तो कलम शब्द हमारा डी पे दिया गया है, तो 214 का हमारा डी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 214 के बाद दोस्तों 215 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है कि एक विशिष्ट भाषा में स्टेयर्स गोइंग अप का अर्थ है QEW, ADS, ZCW, ZCX है। How many stairs का अर्थ है PIO, LJK, ADS है। और he is going का अर्थ है QEW, RYT, FHG है। दिए गए विकल्पों में से किसका अर्थ अप है? दोस्तों हमको अप का अर्थ बताना है, क्या हो जाएगा। अब सबसे पहले अब यहां से देखें, सबसे पहले आपको यहाँ पे अप शब्द कहां मिल रहा है दोस्तों, इसको हम लिखेंगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी सीधा सीधा लिखा हुआ है तो हमको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां से देख लीजिएगा अप शब्द हमारा ये लिखा है, इसी का हमको वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले स्टेयर्स को हम गैप करें और गोइंग को गैप करें। तो स्टेयर्स को गैप करने के लिए देख लीजिएगा, ये हमारा स्टेयर शब्द हमने यहां से ये लिया, पहले वाले से स्टेयर शब्द ले लिया और दूसरे वाले से भी हमने स्टेयर शब्द ले लिया। तो पहले और दूसरे में देखेंगे तो कॉमन यहाँ पे क्या मिल जाएगा, तो यहां से देख लीजिएगा पहले वाले में हमको ADS मिल जाएगा और दूसरे वाले में भी हमारा ADS मिल जाएगा। यहां से ये हो गया। अब आगे देखेंगे तो अब पहले वाले में देख लीजिएगा गोइंग शब्द हमारा ये लिखा हुआ है और यहां से भी हमारा गोइंग शब्द हमारा ये लिखा हुआ है। तो देखिए यानी कि पहले और तीसरे में गोइंग गोइंग हमारा लिखा है, तो पहले और तीसरे में देख लीजिएगा QEW हमारा ये मिल जाएगा और QEW हमारा दोस्तों देख लीजिएगा ये मिल जाएगा। अब बचा यहाँ पे देखिए क्या अप शब्द बच गया, तो अप के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा ZCX बच जाएगा, यानी कि अप के लिए हमारा क्या कोड बचा ZCX। तो ZCX हमारा B पे दिया गया है, इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का 215 का B के साथ क्वेश्चन हमारा हो जाएगा राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 215 के बाद दोस्तों 216 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि किसी निश्चित कोड भाषा में राम is boy को QAZ और WSX और EDC लिखा जाता है। बॉय हैज कार को PLM, QAZ, IJB और कार is blue को EDC, IJB और FTB लिखा जाता है। उस भाषा में राम को किस प्रकार लिखा जाएगा? ये हमारा RRB NTPC 2021 में फर्स्ट स्टेज में क्वेश्चन हमारा पूछा गया है। जैसे जैसे इसने कह रहा वैसा हम काम कर लेते हैं। कहा गया राम is boy, तो हमने यहाँ पे लिख दिया राम is boy, तो यहाँ पे देख लीजिए राम is boy को हमने लिख दिया QA और यहाँ पे Z और फिर WS, यहाँ पे हमने लिख दिया WS और फिर यहाँ पे X और फिर EDC, तो हमने लिख दिया EDC।
और यहाँ पे C, EDC लिख दिया। फिर आगे यहाँ पे देखा जाए तो हमारा हो जाएगा boy has car, boy has यहाँ पे लिख लीजिए हमने कार, बॉय हैज कार। यहाँ से देख लीजिए क्या दिया गया PLM और फिर यहाँ पे QAZ और फिर I और यहाँ पे J और यहाँ पे हमारा हो जाएगा B, ये हो जाएगा। फिर आगे दिया गया है हमारा car is blue, car is blue को यहाँ पे देख लीजिए लिखा गया है EDC और फिर I और फिर J और फिर यहाँ पे B, FT और यहाँ पे B। तो हमको यहाँ पे राम शब्द का हमको वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले देख लीजिए राम शब्द हमारा पहले वाले में ही दिया गया, तो इज और बॉय को हम पहले क्या करें, गायब कर दें। देख लीजिएगा ये बॉय शब्द हमारा पहले वाले में दिया गया है, बॉय शब्द हमारा दूसरे वाले में दिया गया, तो पहले और दूसरे से हमको कॉमन ढूंढेंगे तो हमारा क्या मिल जाएगा, QAZ ये मिल गया और QAZ हमको ये मिल गया। अब देखेंगे तो इज शब्द हमारा यहां से देख लीजिए ये मिल गया और तीसरे वाले से इज शब्द हमको ये मिल गया। तो इन दोनों में कॉमन देखेंगे तो ये हमारा EDC ये मिल जाएगा और EDC हमारा ये मिल जाएगा। बचा क्या, राम। राम के लिए हमारा क्या यहाँ से निकल के आ गया दोस्तों, राम के लिए हमारा निकल करके यहाँ से आ गया WSX, ये निकल के आ जाएगा। तो ये हमारा ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पे दिया गया, सी पे दिया गया है। तो 216 का हमारा सी के साथ क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 217 नंबर, और 217 नंबर में कहा है कि एक निश्चित कूट भाषा में सी is fine को LIQISI लिखा जाता है और is Sam healthy को OITILI लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में इज को किस प्रकार लिखा जाएगा, देख लीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले लिखा सी इज, हमने लिख दिया सी is fine, तो हमने लिख दिया सी is fine. इसको लिखा जाता है दोस्तों LI फिर QI फिर यहाँ पे SI, फिर लिखा है is Sam, तो यहां से आगे लिखिएगा is Sam, हमने यहाँ पे लिख दिया is Sam healthy, HEALTHY। इसको लिखा जाता है दोस्तों, देख लीजिए क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है OI फिर TI, TI के बाद LI, ये हो गया। फिर अब हमको बस यहाँ पे इज का कोड बताना है। देख लीजिएगा इज शब्द यहाँ पे मैच हो रहा है, इज शब्द हमारा यहाँ पे मैच हो रहा है, तो दोनों में देखें तो LI यहाँ भी मैच हो रहा है, LI हमारा यहाँ भी मैच हो रहा है, तो LI हो जाएगा यहाँ से देख लीजिए C पे, तो 217 का हमारा C के साथ ये भी क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 217 के बाद दोस्तों 218 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिएगा दिया गया है, कहा गया कि यदि उर्दू, संस्कृत, इतिहास, भौतिकी और अर्थशास्त्र को क्रमशः भौतिकी, इतिहास, उर्दू और अर्थशास्त्र और संस्कृत के नाम से जाना जाता है, तो हमने न्यूटन के बारे में किस विषय में पढ़ा था? तो दोस्तों न्यूटन जो है हमारा किसके बारे में पढ़ा था? न्यूटन भौतिकी के बारे में पढ़े थे। न्यूटन के बारे में हम लोग भौतिकी के बारे में पढ़े थे, लेकिन अब यहाँ पे भौतिकी को क्या कहा जाता है, अब ये बात पहले समझ लीजिएगा।
देखिए इसने पहले लिखा है उर्दू, तो हम यहाँ पे हम लिख देंगे उर्दू लिख देंगे। फिर हमारा दूसरा शब्द लिखा है संस्कृत, तो हम यहाँ से संस्कृत लिख देंगे। तीसरा शब्द हमारा इतिहास लिखा है, तो यहाँ से हम इतिहास लिख देंगे। और फिर यहाँ पे अगला हमारा लिखा इतिहास के बाद हमारा लिखा भौतिकी, तो यहाँ से हम लिख देंगे भौतिकी। और फिर यहाँ पे अर्थशास्त्र, तो यहाँ से हम लिख देंगे अर्थशास्त्र लिख देंगे, अर्थशास्त्र हो गया। फिर क्रमशः, अब इनको क्रमशः कहा गया भौतिकी, तो यहाँ पे सबसे पहले आप भौतिकी इसको लिखिएगा। फिर अब कह रहा क्रमशः भौतिकी, फिर यहाँ पे इतिहास, यहाँ पे हमने लिख दिया इतिहास। इतिहास के बाद यहाँ पे फिर कह रहा उर्दू, तो हमने यहाँ पे उर्दू लिख दिया। उर्दू के बाद फिर यहाँ पे अर्थशास्त्र, हम यहाँ पे अर्थशास्त्र लिख देंगे। अब यहाँ पे अर्थशास्त्र के बाद अगर देखा जाए तो अर्थशास्त्र के बाद संस्कृत, तो यहाँ से आप लिख देंगे संस्कृत लिख देंगे, संस्कृत लिख दिया। तो अब यहाँ से कहा है तो हमें न्यूटन के बारे में किस विषय में पढ़ा था, न्यूटन के बारे में हमने देख लीजिए, न्यूटन के बारे में हमने पढ़ा था, भौतिकी के बारे में पढ़ा था। तो भौतिकी को यहाँ पे क्या कहा जाए, अर्थशास्त्र कहा जाए। तो भौतिकी को जब अर्थशास्त्र कहा जाएगा तो यही अर्थशास्त्र हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर देखें तो 218 का डी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 218 के बाद दोस्तों 219 नंबर, और यहाँ पे अच्छा 218 के बाद दोस्तों 219 यहाँ पे देखिए 18 है, 18 के बाद दोस्तों हमारा 219 यहाँ पे नहीं दिया गया है। तो आपको दोस्तों बता दूं, आपको घबराना नहीं कि मैं यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ दिया हूं, तो आप अपनी बुक में भी देखिएगा 219 नंबर क्वेश्चन बुक में भी हमारे इसमें नहीं दिया गया था, इसलिए हमने 219 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे नहीं रख पाए हैं। तो दोस्तों चलिए हम देखते हैं 220 नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे देख लीजिएगा, इसमें दिया ये गया है कि किसी सांकेतिक भाषा में Surat is a hot place का अर्थ है a hot is place Surat, और फिर तथा water vapour to air hair को लिखा गया है to air vapour hair water लिखा गया है। तो उसी सांकेतिक भाषा में Shimla is a hill place को क्या लिखा जाएगा, Shimla is a hill place को क्या लिखा जाएगा। तो यहां से अगर हम देखें तो इसका कोड ये लिखा जाता है, इसका कोड ये लिखा जाता है। तो Shimla is a hill place को क्या लिखा जाएगा, तो यहां से देखें तो ये हमारा एनटीपीसी के स्टेज फर्स्ट में दोस्तों 2021 में हमारा क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से अगर हम देखें तो दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए लिखा है सूरत, तो हमने लिख दिया यहाँ पे सूरत is a hot, तो हमने आगे लिख दिया is a hot place, तो यहाँ पे हमने लिख दिया PLACE। अब इसको कह रहा क्या लिखा जाए, इसको कह रहा लिखा जाए ए हॉट, तो हमने लिख दिया ए हॉट। देखिए पहले इतने को लिख दिया इसने ए हॉट, इसको एक नंबर दे दिया। ए हॉट is, तो यहाँ पे देख लीजिए इस इतने को इसने दूसरा पॉइंट दे दिया ए हॉट is, तो यहाँ से हमने लिख दिया is a hot is. फिर आगे लिखा है प्लेस सूरत, यहाँ पे प्लेस आगे सूरत, हमने यहाँ पे लिख दिया सूरत। अब देखिए प्लेस को यहाँ पे तीसरा पॉइंट दे दिया गया और सूरत को हमारा यहाँ पे चौथा पॉइंट दे दिया गया। इस प्रकार से इसने लिखा है। अब ऐसे ही देखें तो वाटर, तो हमने आगे दूसरा लिख दिया वाटर, WATER water, फिर VAPOUR to air एयर, तो हमने टू एयर लिख दिया, here air here air here. अब इसको देख लीजिए इसने क्या बनाया है, टू एयर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे टू एयर, टू एयर हो जाएगा टू एयर, और वेपोर यानी कि VAPOUR vapour here, हमने आगे लिख दिया हियर, और फिर यहाँ पे वाटर WATER, ये इतनी सी बात हो गई। तो इसी प्रकार दोस्तों देख लीजिए इसमें भी यही काम किया है, पहले टू एयर को पहला पॉइंट बनाया है, फिर इसको यहाँ पे इसको दूसरा पॉइंट बनाया है, इसको तीसरा पॉइंट बनाया है और इसको चौथा पॉइंट बनाया है। तो ऐसे ही सेम हम देख लीजिए यहाँ पे क्या कर देंगे दोस्तों, यहाँ पे जो शब्द हमारा लिखा है, ये जो लिखा है शिमला, हमने लिख दिया यहाँ पे शिमला is, is, फिर आगे ए लिखा है, फिर आगे हमारा हिल लिखा है, हमने हिल लिख दिया, और आगे हमारा प्लेस लिखा है, प्लेस लिख दिया। इसको सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, ए हिल लिखेंगे। तो सबसे पहले देख लीजिए हमने लिख दिया ए हिल, यहाँ से देख लीजिए हमने क्या लिख दिया ए हिल, फिर आगे हम दूसरे में लिखेंगे इज लिखेंगे, फिर आगे प्लेस लिखेंगे, और फिर आगे हम लिख देंगे शिमला लिख देंगे, शिमला। तो देख लीजिए दोस्तों हमारा ये यहाँ पे हमारा इस टाइप से लिख दिया जाएगा, यही हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। देखा जाए तो a hill is a hill is a hill is place Shimla, ये हमारा ए पे मौजूद है। तो 220 का हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट बन जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 221 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है कि किसी निश्चित कोड भाषा में 257 का अर्थ है I like you, 746 का अर्थ है you are good, और 263 का अर्थ है I am good, और आर के लिए किस संख्या को कोडित किया गया है। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा 2, 5 और 7, इसका कोड जो लिखा है हमारा देख लीजिए यहाँ पे लिखा है I like, तो हमने लिख दिया I like you, I like हमने यू लिख दिया। फिर 746 अगर हम देखें का अर्थ है यहाँ से 746 का you are, तो हमने यहाँ पे लिख दिया you are good, तो हमने लिख दिया you are good हो गया। फिर आगे अगर देखें तो 263 हमारा जो लिखा है 263 का अर्थ है I am good, तो यहाँ पे हमने लिख दिया आई, फिर यहाँ पे एम और फिर यहाँ पे हमारा गुड। तो यहाँ से आर शब्द का हमको निकालना है, तो आर देख लीजिए यहाँ पे, ये यहाँ पे आर है ये हमारा, तो सबसे पहले हम यू को गायब कर दें, देख लीजिएगा यू ये यहाँ पे है और यू हमारा ये यहाँ पे है, तो पहले और दूसरे से कॉमन हमको क्या मिल जाएगा 7, तो यहाँ पे देख लीजिए ये 7 है और यहाँ पे हमारा ये 7 है। फिर देखा जाए दोस्तों तो गुड, गुड शब्द को हम यहाँ से गायब कर दें, तो यहाँ पे देख लीजिएगा गुड हमारा ये दिया गया है और गुड हमारा ये दिया गया है, तो दूसरे और तीसरे में यहाँ से हमारा 6 गायब हो जाएगा, यहाँ से भी 6 गायब हो जाएगा। बचा हमारा दोस्तों आर के लिए क्या बचा, आर के लिए हमारा दोस्तों बचा यहाँ पे 4, तो यहाँ से हमारा 4 हो जाएगा, 4 दिया गया डी पे, तो 221 का हमारा डी के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 221 के बाद दोस्तों हम लोग 222 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दिया गया है कि एक निश्चित कूट भाषा में यदि 924 का अर्थ है they like tomato और 935 का अर्थ है we love tomato, और 956 का अर्थ है टोमेटो लव मैंगो, तो मैंगो के लिए किस अंक का उपयोग किया गया है। तो देख लीजिएगा यहां से अगर हम देखें तो 924 जो हमारा लिखा है इसका अर्थ है दोस्तों क्या लिखा है, इसका अर्थ लिखा है they like tomato. यहाँ पे हम लिख देंगे they like tomato, TOMATO, they like tomato. और फिर आगे देखेंगे तो 935 जो दिया गया है, 935 का हमारा अर्थ है we love, तो हमने यहाँ पे लिख दिया we love tomato, यहाँ पे TOMATO, we love tomato हो गया। अब 956 का अगर हम देखें तो 956 का हमारा हो जाएगा टोमेटो, तो यहाँ पे हमने लिख दिया टोमेटो और लव टोमेटो हमने लिख दिया लव, और यहाँ पे लिख दिया मैंगो, टोमेटो लव मैंगो। हमको निकालना किसका है दोस्तों, हमको मैंगो शब्द के लिए निकालना है। तो मैंगो देख लीजिए हमारा यहाँ पे दिया गया है, तो इसमें हम लव और टोमेटो को पहले गायब करें। देख लीजिएगा लव को और टोमेटो को गायब करेंगे, देख लीजिएगा टोमेटो हमारा यहाँ से ये हो जाएगा और टोमेटो हमारा यहाँ से ये हो जाएगा। दूसरे वाले में ही हमको लब मिलेगा और लब मिलेगा, तो यानी कि इनमें से हमारा देखिए क्या क्या मैच हो जाएगा। पहले तो हमारा ये 9 बाहर कर देंगे, 9 बाहर कर दिया, फिर दूसरा हमारा 5 बाहर कर देंगे, 5 बाहर हो जाएगा। यहाँ पे हमको मैंगो के लिए कोड क्या बचा, मैंगो के लिए कोड हमारा बचा 6, तो यहाँ पे हमारा मैंगो के लिए कोड हो जाएगा 6। तो 6 हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर देखें तो हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 222 के बाद दोस्तों 223 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि एक विशिष्ट कोड भाषा में <clears throat> horses are animals को LU hash at the rate लिखा जाता है, एनिमल्स are mammals को KTLU hash लिखा जाता है, are horse mammals को KT hash at the rate लिखा जाता है। तो इस भाषा में एनिमल्स का कोड क्या होगा, हमको एनिमल्स का कोड बताना है। तो देख लीजिएगा यहाँ पे सबसे पहले जो इसने लिखा horses, HORSES, horses are animal, तो हॉर्सेस are animal, तो ANIMALS, तो इसका कोड इसने क्या बताया, इसका कोड हमारा लिख दिया गया LU, फिर आगे हमारा हैज, फिर आगे हमारा एट the rate, ये हो गया। आगे अगर हम देखें तो यहां से देख लीजिएगा ये इतनी सी बात हो गई, और फिर यहां से हम आगे देखें ये हो जाएगा एनिमल, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एनिमल्स, तो हमने यहाँ पे लिख दिया एनिमल्स, फिर आगे आर, तो हमने लिख दिया यहाँ पे आर, फिर यहाँ पे लिख दिया MAM और फिर MAM MAM, फिर MALS को क्या लिख दिया जाता है यहाँ से दोस्तों देख लीजिए, ये S शब्द है, यहाँ से इसके लिए लिखा जाता है KT, तो हमने लिख दिया KT, फिर यहाँ पे LU, तो हमने लिख दिया LU, फिर यहाँ पे हमारा हैश, तो हमने हैश लिख दिया। फिर तीसरा वर्ड लिखा है आर, तो हमने आर लिख दिया, horse HORSES, are horses mammal यानी फिर MALS को लिखा जाता है दोस्तों क्या, यहां से लिखा जाता है KT, तो हमने KT लिख दिया, फिर यहाँ पे हैश, तो हमने हैश बना दिया, फिर @ तो हमने यहाँ से @ बना दिया। हमको निकालना है एनिमल्स का निकालना है, तो एनिमल्स दोस्तों देख लीजिएगा हमारा यहाँ पे ये दिया गया है और यहाँ पे एनिमल्स हमारा यहाँ पे देख लीजिए कि ये पहले वाले में दिया गया है। तो कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो आर, सबसे पहले हम आर शब्द के लिए कोड निकाल दें। देखिए आर शब्द हमारा यहाँ भी है, आर शब्द हमारा यहाँ भी है और आर शब्द हमारा यहाँ भी है। तो तीनों में अगर हम देखें तो हमको कॉमन क्या मिल रहा है, तीनों में कॉमन हमको हैज शब्द मिल रहा है। ये हैज को हम यहाँ से हटाएंगे, हैज को यहाँ से भी हटाएंगे, हैज को हम यहाँ से भी हटा देंगे। अब बचा क्या हमारा एनिमल्स, तो हमको एनिमल्स का ही निकालना है दोस्तों। देख लीजिएगा एनिमल्स हमारा शब्द क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा एनिमल्स ये दिया दूसरे में और यहाँ पे हमारा दिया गया है पहले में एनिमल्स। तो पहले और दूसरे को जब देखेंगे, पहले और दूसरे को देखेंगे तो यहाँ पे हमारा कॉमन क्या मिल जाएगा, देखिए ये हमारा LU दिया है और यहाँ से भी हमारा LU दिया गया है। तो कुल मिला के हमारा एनिमल्स के लिए हो जाएगा कितना, LU हमारा हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो LU हो जाएगा C, यानी कि 223 का हमारा C के साथ में क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 223 के बाद दोस्तों हम लोग 224 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा दिया ये गया है कि यदि हॉकी को मेज के रूप में, अब बास्केटबॉल को बेड के रूप में, बैडमिंटन को स्टूल के रूप में तथा क्रिकेट को डेस्क के रूप में जाना जाता है, तो इनमें से कौन सा खेल दो खिलाड़ियों या टीमों के बीच नेट लगाकर खेला जाता है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि दो खिलाड़ियों के बीच नेट लगाकर के खेल खेलने जाने वाला हमारा गेम क्या है, वो है दोस्तों बैडमिंटन है। क्या है दोस्तों, बैडमिंटन। नेट लगा करके हम दो खिलाड़ियों के बीच में खेलेंगे। किसको खेलेंगे दोस्तों, बैडमिंटन को खेलेंगे। अब यहाँ से देख लीजिए क्या कहा है, कहा गया है बास्केटबॉल को बेड के रूप में और बैडमिंटन को स्टूल के रूप में। अब तो यानी कि हम यहां से क्या करेंगे, किस लगाकर खेला जाएगा दोस्तों, स्टूल। तो यानी कि स्टूल हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर। बैडमिंटन को ही दोस्तों इसने क्या कहा है, स्टूल कहा जाता है। तो स्टूल हमारा दिया गया है यहाँ पे ए पे, तो 224 का हमारा ए के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे 225 नंबर, और 225 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है कि किसी विशिष्ट कूट भाषा में फूड is hot को फेनी DMIL लिखा जाता है, टी is ready को DINDKKELE लिखा जाता है, तो कोल्ड एंड हार्ट को KANKUMIL तथा I am ready को मेस्ट NIKKELE के रूप में लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में टी is heart को कैसे लिखा जाएगा, यहां से देख लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हमारा जो दिया गया है, यहाँ पे देख लीजिएगा फूड, हमने लिख दिया फूड is heart, तो हमने लिख दिया फूड is यहाँ पे हार्ट। इसको क्या लिखा जाता है, इसने बताया इसको लिखा जाता है फेमी, तो हमने लिख दिया फेमी।
फेनी है। अच्छा यहाँ पे एम नहीं होगा दोस्तों, इस जगह पे क्या होगा, फेनी। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, फेनी। तो हमने यहाँ से लिख दिया फेनी, फेनी DE DE और फिर MIL, ये इसके लिए कोड लिखा जाता है। फिर दूसरा हमारा T is ready, तो हम लिख देंगे T is ready, READY, T is ready को क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है DIN, फिर DE, फिर KELE लिखा जाता है, ये हो गया। फिर आगे हमारा देख लीजिएगा कोल्ड एंड हार्ट, यानी कि कोल्ड एंड हार्ट को देख लीजिए इसने लिखा है cold and heart, cold and heart को देख लीजिए यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, कोल्ड एंड हार्ट को फिर यहाँ पे KAN, फिर KU KU, फिर MIL, ये लिखा जाता है। I am ready, यहाँ देख लीजिएगा आई, फिर यहाँ पे हम I am ready, READY, I am ready को क्या लिखा जाता है, मेस्ट NI, तो यहां से देख लीजिएगा हम लिख देंगे MEST मेस्ट और फिर NI और फिर KELE, ये लिखा जाता है। तो कहा है टी is heart को क्या लिखा जाएगा, किसको दोस्तों, टी is heart को हमको बताना है। तो टी is, देखिए सबसे पहले अगर हम देखें तो सबसे पहले यहां से देख लीजिएगा इज का कोड हमारा ये यहां से है और इज का कोड हमारा ये यहां से है। तो यहां से अगर हम देखें तो इज हमारा देखिए इन दोनों से हमको पहले और दूसरे से कॉमन क्या मिल जाएगा, DE ये है और DE हमारा ये हो जाएगा। तो इज का कोड हमको यहां से पता चल गया, इज का कोड हमारा क्या हो जाएगा, DE हो जाएगा। अच्छा ये बात पता चल गई। अब हमको निकालना है हार्ट शब्द का। अब देखिए हार्ट शब्द का अगर हम देखें तो हार्ट शब्द हमारा देख लीजिए यहां से ये पहले वाले में हार्ट है और यहां से हमारा तीसरे वाले में हार्ट ये लिखा हुआ है। तो पहले और तीसरे में देखिए कॉमन क्या मिल रहा है, पहले और तीसरे में हमको ये MIL यहाँ भी दिया गया है और MIL हमको यहाँ भी दिया गया है। तो यहां से अगर हम देखें तो ये हमारा हार्ट शब्द के लिए हो जाएगा MIL हो जाएगा। अच्छा आगे देखेंगे तो यहां से अब हमको क्या बचा दोस्तों, यहाँ पे हमको क्या बचा, हमने हार्ट का भी निकाल लिया, इज का भी निकाल लिया, हार्ट का भी निकाल लिया, अब टी का निकालना बाकी है। तो टी का अगर हम देखें तो यहाँ पे टी हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से देख लीजिए टी हमारा ये है। तो सबसे पहले रेडी का हम देख लें दोस्तों, देख लीजिए पहले दूसरे और चौथे में रेडी, दूसरे और चौथे में देख लीजिए का आपको क्या मिल रहा है। तो ये दूसरे और चौथे में यहां से हम इसको इस टाइप से मिला देते हैं, यहां से ये देख लीजिएगा, ठीक है। दूसरे और चौथे में हमको कॉमन क्या मिल रहा है, KELE और KELE, यहां से दोनों से हमको ये मिल जाएगा। तो यहां से तो रेडी निकल जाएगा, बचेगा टी, तो टी के लिए हमारा क्या हो जाएगा DIN, तो यहाँ पे टी के लिए हो जाएगा DIN हो जाएगा।
तो कुल मिलाकर के हमको यहाँ से बात ये पता चला, इसने पूछा है टी is heart, तो टी is heart का कोड हो जाएगा DIN, तो DIN और फिर DE और MIL, ये हो जाएगा टी is heart का कोड हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर अगर हम देखें तो यानी कि DIN DIN DEMIL, ये हमारा ए के साथ 225 का हमारा ए के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 226 नंबर क्वेश्चन, और 226 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है कि किसी कूट भाषा में यदि हैज और डॉलर और फिर स्टार का अर्थ है टेबल is clean, और @ D और हैज का अर्थ है क्लीन एंड नीट, और @ और क्वेश्चन मार्क का अर्थ है नीट गर्ल, तो उस भाषा में एंड के लिए प्रयुक्त कूट शब्द क्या है, यहाँ पे एंड के लिए हमको बताना है। तो सबसे पहले अगर देखें, देख लीजिएगा, सबसे पहले यहाँ पे हैज दिया गया है, हैज के बाद हमारा डॉलर का सिंबल बना है, फिर ये हमारा यहाँ पे स्टार बना है। इसके लिए कोड बताया गया है TABLE table is, तो हमने लिख दिया टेबल is clean, तो हमने यहाँ पे लिख दिया क्लीन, टेबल is clean हो गया। फिर यहाँ से देखेंगे @ फिर उसके आगे डी, डी के आगे हमारा यहाँ से हो जाएगा हैज, और फिर इसका अर्थ इसने क्या बताया है क्लीन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया क्लीन एंड, हमने यहाँ पे लिख दिया एंड, फिर यहाँ पे नीट, तो हमने यहाँ पे लिख दिया नीट, ठीक है, ये हो गया। फिर और कहा है यहाँ पे देख लीजिएगा @ और क्वेश्चन मार्क का यहाँ पे अर्थ इसने क्या बता दिया है नीट गर्ल, हमने यहाँ पे लिख दिया नीट गर्ल GIRL GIRLL ये हो जाएगा, ये हो गया। हमको बताना है दोस्तों किसका, एंड शब्द का बताना है। तो एंड शब्द अगर देखें तो केवल हमारा एंड इस जगह पे ये दिया गया है, तो क्लीन और ये नीट, दोस्तों देख लीजिएगा यहां से हम देखेंगे तो नीट हमारा यहाँ पे है और नीट हमारा यहाँ पे है, तो दूसरे और तीसरे में कॉमन हमारा हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा @ यहां से भी हो जाएगा @। फिर अब आगे दूसरा देखेंगे तो यहां से अगर हमको एंड का निकालना है तो क्लीन का देख लीजिएगा, हमारा यहाँ पे क्लीन शब्द ये है और क्लीन शब्द हमारा यहाँ पे ये दिया है, तो क्लीन क्लीन। अब यहाँ से दूसरे और पहले वाले से देख लीजिएगा आपको क्या मिल रहा है, तो दूसरे और पहले वाले से देखेंगे तो ये हमारा हैज यहाँ हो जाएगा और हैज हमारा यहाँ भी हो जाएगा। बचा यहाँ पे क्या, एंड के लिए हमारा क्या बचा, एंड के लिए हमारा डी शब्द बचा, तो डी हमारा इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर 226 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे यहाँ पे, और यहाँ से 226 के बाद दोस्तों 227 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिएगा, इसने ये कहा है कि एक विशिष्ट कूट भाषा में सूर्य को पृथ्वी लिखा जाता है। देखिए सूर्य को क्या लिखा जाता है, पृथ्वी लिखा जाता है। अब पृथ्वी को बुध लिखा जाता है, बुध को शुक्र लिखा जाता है, मंगल को सूर्य लिखा जाता है और शुक्र को मंगल लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में शुक्र बुध और पृथ्वी के बीच स्थित है। शुक्र बुध और पृथ्वी के बीच स्थित है को किस प्रकार लिखा जाएगा, ये बात यहां से हमको बतानी है। तो सबसे पहले अगर हम देखें प्रश्न के अनुसार जो दिया गया हमारा कूट है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सबसे पहले यहाँ पे सूर्य लिखा गया है, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, सूर्य लिख देंगे। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सूर्य को पृथ्वी लिखा जाता। अच्छा, फिर इसने ये कहा है, अच्छा लिखा जाता है, उसी प्रकार शुक्र को मंगल लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में शुक्र बुध और पृथ्वी के बीच स्थित, शुक्र और बुध और पृथ्वी के बीच स्थित हमारा क्या हो जाएगा, मंगल शुक्र और बुध के बीच स्थित है, यही लिखा जाएगा दोस्तों। तो कैसे हो जाएगा, चलिए हम लोग इसके बारे में जानते हैं थोड़ा सा विस्तार से। तो यहां से अगर हम देखें तो इसने सबसे पहले कहा किसी विशिष्ट कूट भाषा में सूर्य को पृथ्वी लिखा जाए। अब उसी कूट भाषा में अब देखिए यहाँ पे इसने कहा है, देख लीजिए सूर्य को इसने क्या बताया है, यहां से अगर हम लिखें, देख लीजिएगा सूर्य को हम क्या लिखें, सूर्य को हम लिख देते हैं, यहां से देख लीजिएगा सूर्य को हम लिख दें, इसने कहा सूर्य को क्या लिख दिया जाए, पृथ्वी, तो हमने यहां से सूर्य को पृथ्वी लिख दिया, सूर्य को पृथ्वी लिखा जाता है। पृथ्वी को बुध, तो यहां से हम अगर लिख दें पृथ्वी को, यह इस जगह पे हमने लिख दिया बुध लिख दिया, पृथ्वी को बुध लिख दिया, पृथ्वी को बुध लिखा जाता है, बुध को शुक्र लिखा जाता है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया बुध को, यहाँ पे शुक्र, हमने तो बुध को लिख दिया शुक्र लिख दिया, बुध को शुक्र लिखा जाता है। मंगल को सूर्य लिखा जाता है, यहाँ पे हमने लिख दिया मंगल को यहाँ पे सूर्य लिख दिया, मंगल को हमने क्या लिख दिया दोस्तों, सूर्य लिख दिया, मंगल को सूर्य लिखा जाता है। शुक्र को मंगल लिखा जाता है, यहाँ से हमने कर दिया शुक्र को यहाँ पे मंगल लिखा जाता है, शुक्र को हमने मंगल लिख दिया। शुक्र को क्या लिख दिया दोस्तों, शुक्र को हाँ शुक्र को मंगल लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में शुक्र बुध और पृथ्वी, अब देखिए शुक्र, देखिए ये हमारा शुक्र हो जाएगा, शुक्र कहा है बुध और पृथ्वी, शुक्र और ये बुध और पृथ्वी। अब यहाँ पे देखिए शुक्र बुध और पृथ्वी, तो यहाँ पे देखिए अब यहां से इसने बताया क्या है, ये शुक्र को कहा है, देख लीजिए शुक्र को और बुध को और पृथ्वी को, ये इतना बात कहा गया है। तो शुक्र को बुध को और पृथ्वी के बीच स्थित है, तो कौन स्थित है दोस्तों, यहाँ देख लीजिए मंगल हमारा स्थित है, तो मंगल हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, मंगल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ देख लीजिए मंगल जो है पृथ्वी और सूर्य के बीच, मंगल जो है बुध और शुक्र के बीच, मंगल शुक्र और बुध के बीच स्थित है। ये हमारा यहाँ पे 227 का बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हमारा बन जाएगा। इस टाइप से हमने इसको बनाया। जैसे इसने कहा है सूर्य को पृथ्वी, सूर्य को पृथ्वी लिख दिया, पृथ्वी को बुध, पृथ्वी को बुध लिख दिया, बुध को शुक्र, बुध को शुक्र, मंगल को सूर्य, मंगल को सूर्य, शुक्र को मंगल। अब इसने ये कहा है कि शुक्र जो है शुक्र बुध और पृथ्वी के बीच, देखिए शुक्र बुध और पृथ्वी के बीच हमारा क्या हो जाएगा, मंगल। ये अब कह रहा है पृथ्वी के बीच स्थित है तो किस प्रकार लिखा जाएगा, तो ये लिखा क्या जाएगा, बुध और शुक्र या शुक्र और बुध के बीच में मंगल, तो मंगल और मंगल जो है शुक्र और बुध के बीच में, तो शुक्र और बुध के बीच में मंगल है हमारा, यानी कि 227 का हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। और दोस्तों अगर आपकी क्वेश्चन हमारा समझ में ना आया हो तो आप क्या करें, क्वेश्चन को एक बार रिपीट करके देखें तो आपको क्वेश्चन जरूर समझ में आ जाएगा। फिर भी दोस्तों यदि आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो और सीरीज हमारी पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हर रोज आपको ऐसी नई नई वीडियो आपको रेलवे एग्जाम से रिलेटेड हमारे इस चैनल पे मिलती रहेंगी और दोस्तों आपको आपकी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से हो सके। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं 227 के बाद दोस्तों 228 नंबर, और यहाँ से देख लीजिएगा 228 नंबर में दिया गया है, कहा गया कि एक विशिष्ट कोड भाषा में कार have wheels को @MU has लिखा जाता है, व्हील्स are red को SUBCMU लिखा जाता है, I have red car को 7 @SU has लिखा जाता है। तो इस कोड भाषा में व्हील्स कार का कोड निम्न में से क्या होगा, ये बात बतानी है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो कार, हमने कार लिख दिया, फिर हैव लिखा है, हैव लिख दिया, कार have wheels, तो कार have यहाँ पे हमने लिख दिया व्हील्स। ये अब इसको क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है @ फिर यहाँ पे MU और फिर यहाँ पे हमारा हैज, ये हो गया। फिर आगे देखा जाए तो यहाँ पे हमारा लिखा व्हील्स, तो हमने लिख दिया यहाँ पे wheels are red, wheels are यहाँ पे हमने लिख दिया रेड। व्हील्स are red को अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा लिखा गया है SU और फिर यहाँ पे BC और फिर यहाँ पे हमारा MU। फिर I have red car, तो यहाँ पे हम अगर देखें तो I have red car, तो हमने लिख दिया रेड और यहाँ पे हमने कार लिख दिया। I have red car को हम देखें तो यहाँ पे 7 लिखा गया है और SU लिखा गया है और अच्छा 7 लिखा है, फिर @ लिखा है। तो 7 के बाद दोस्तों आप यहाँ से क्या करेंगे, @ लिखेंगे, @ हमने लिख दिया तो यहाँ पे हमारा @ हो गया और फिर SU SU, फिर आगे हमारा हैश, तो हमने हैश रख दिया। तो यहाँ से हमको बताना है व्हील्स कार्स का बताना है, तो व्हील्स हमारा देखिए यहाँ से निकल आएगा और कार हमको यहाँ से निकालना पड़ेगा, कार यहाँ से, ठीक है। तो देखें तो यहाँ पे देख लीजिएगा व्हील्स शब्द हमारा ये लिखा हुआ है पहले में और व्हील्स शब्द हमारा लिखा है दूसरे में। तो पहले और दूसरे को लेके अगर देखेंगे तो यहाँ पे कॉमन क्या मिल जाएगा पहले और दूसरे में, तो ये मिल जाएगा आपको दोस्तों MU मिल जाएगा, यानी कि क्या मिल जाएगा दोस्तों MU। यहां से आपको पता चल गया दोस्तों WHEELS wheels को हमको मिल गया दोस्तों MU मिल गया। अब हमको कार का और चाहिए, तो कार का निकालने के लिए दोस्तों देख लीजिएगा पहले में हमारा देख लीजिएगा कार हमारा ये दिया गया है और चौथे में कार हमारा ये दिया गया, तो पहले और चौथे में कॉमन देख लीजिए हमारा क्या हो जाएगा।
तो पहले और चौथे में कॉमन अगर हम देखेंगे तो और एक चीज देख लीजिएगा यहां से, अब पहले और तीसरे में था, पहले और तीसरे में कॉमन अगर हम देखेंगे तो पहले में देख लीजिए हमारा @ मिल जाएगा, हैज यहाँ पे हैज भी मिल जाएगा, तो पहले और तीसरे में। तो अब यहां से देख लीजिएगा, अब ये जो हमारा हैज किसके लिए बनेगा जाकर के, तो यहां से अगर हम देखें तो MU hedge भी हो सकता है, MU @ भी हो सकता है। तो देखिए अब यहां से ये क्लियर नहीं हो पाएगा। अगर हम देखें तो ये हमारा कार, कार का शब्द का जो है यहाँ पे कार शब्द का देखिए, कार यहाँ भी, कार यहाँ भी, और ये हायो शब्द यहाँ भी, हायो शब्द यहाँ भी। तो यहाँ पे देख लीजिए कि ये हमारा @ यहाँ भी @, ये हैज यहाँ भी हैज, तो इनमें से @ भी हो सकता है, यहाँ से हम देखेंगे @ भी हो सकता है और हैज भी हो सकता है। तो कार व्हील्स का अगर देखें तो व्हील्स कार, तो व्हील्स का कार्स का क्या हो जाएगा MU, और फिर दूसरा हो जाएगा देखिए यहाँ पे अगर हम @ रखेंगे MU के साथ दोस्तों देख लीजिएगा SU रखा है तो SU तो होगा ही नहीं, MU के साथ दोस्तों इसने @ तो रखा नहीं, तो यानी क्या रखा, हैज रखा है, तो यानी कि हम भी यहाँ पे क्या रख देंगे, हैज रख देंगे। यानी कि ऑप्शन नंबर देखें तो यहाँ पे हमारा दोस्तों क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए। 228 का हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लोग देखेंगे 228 के बाद दोस्तों 229 नंबर क्वेश्चन, और यहाँ से देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि एक निश्चित कोड भाषा में पिन टिन फिन का अर्थ है डिलीशियस रेड फूड, और टाई डिप सिग का अर्थ है ब्यूटीफुल येलो रोज, और सिग प्लान फिन का अर्थ है रोज एंड फूड। उस भाषा में फूड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा होगा? दोस्तों यहाँ पे विकल्प जो हमारे हैं वो इसमें नहीं दिया गया, यानी कि ये मिसप्रिंट हो गया क्वेश्चन में, यानी विकल्प नहीं रखे गए। तो कुल मिला के आपको चलिए हमको फूड का निकालना है तो हम लोग इसको ऐसे ही हल करेंगे और इसका फूड का वैल्यू निकाल लेंगे। तो फूड का अगर वैल्यू हम देखेंगे तो सबसे पहले जैसे हमारा लिखा गया है देख लीजिएगा, यहाँ पे हमारा दिया गया पिन, और फिर यहाँ पे टिन, पिन, टिन, और फिर आगे हमारा लिखा है फिन। इसका अर्थ इसने लिखा है delicious, DELICIOUS, delicious red food, delicious red, और फिर यहाँ पे हमारा फूड हो जाएगा डिलीशियस रेड फूड। फिर आगे देखेंगे तो हमारा टाई TIE, और फिर यहाँ पे डिप, तो हमने डिप लिख दिया, और फिर यहाँ पे हमारा सिग, ये हो गया। तो यहाँ इसका अर्थ लिखा है ब्यूटीफुल, तो हमने लिख दिया BEAUTIFUL beautiful, और यहाँ पे सिग का अर्थ है beautiful yellow rose, yellow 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 rose RO, और यहाँ पे हमारा SE, ये हो जाएगा।
फिर आगे देख लीजिएगा सिग पैन फिन, तो यहाँ पे हम लिख देंगे सिग, हमने सिग लिख दिया, पैन तो हमने लिख दिया PAN pan, फिर आगे लिखेंगे फिन तो हमने लिख दिया फिन। सिग पैन फिन का अर्थ है रोज एंड, यहाँ पे हमने लिख दिया रोज एंड, हमने लिख दिया एंड फूड, यहाँ पे हमने लिख दिया रोज एंड फूड लिख दिया। तो हमको फूड शब्द का बताना है कि क्या वैल्यू होगा। देख लीजिए फूड, तो फूड अगर हम देखें तो यहाँ पे देख लीजिए पहला हमारा यहाँ पे तीसरे वाले में फूड है और ये हमारा पहले वाले में फूड है। तो पहले और तीसरे में देख लीजिएगा आपको यहाँ से कॉमन क्या मिल रहा है पहले और तीसरे में। तो दोस्तों हमको पहले और तीसरे में यहाँ पे फिन शब्द कॉमन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप फिन शब्द में क्या करेंगे, फिन शब्द में देखेंगे तो फूड के लिए हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो हमने निकाल लिया दोस्तों फूड के लिए हमारा हो जाएगा दोस्तों फिन शब्द हो जाएगा, फिन हमारा यहाँ पे राइट इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर बन जाएगा। तो 229 का हमारा यहाँ पे फूड का हमारा फिर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन नहीं दिया गया तो अब दोस्तों आप यहाँ ध्यान रखिएगा फूड के लिए हमारा फिर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 229 के बाद दोस्तों 230 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है कि एक निश्चित भाषा में माला चाहा है को PIU और नाका चाहा के रूप में कोड किया गया है। तो है गार AHE को चाहा कादू ASTO और फिर CHA HA और GAAR गार PYA के रूप में कोड किया गया है, तो इसको कहा जाता है। तो अच्छा करा इसके रूप में कोड किया गया है को ये कहा जाता है, तो उस भाषा में इसका हमको कोड क्या होगा ये बात बताना है। तो यहां से देख लेते हैं क्वेश्चन में, देख लीजिएगा सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए इसने दिया गया है MALA, हमने लिख दिया माला, माला जो दिया गया कैपिटल लेटर में लिखा तो हमने कैपिटल लेटर में लिख दिया। चलिए MALA माला, फिर CHA, फिर HA ये लिख दिया, चाहा, और फिर लिख दिया HA और फिर यहाँ पे VA। इसका कोड इसने बता दिया है कि PIU लिख दिया जाए, फिर NAKA लिख दिया जाए, फिर CHAHA लिख दिया जाए, ये लिख दिया मैंने। और यहाँ से दोस्तों देख लिया जाए तो यहाँ से अब देखें तो थोड़ा सा ज्यादा हमारा साफ सुथरा नहीं हुआ, तो इसको और साफ सुथरा बनाने का प्रयास करते हैं इस बार। तो यहाँ से देख लीजिएगा क्या लिखा जाएगा, CHAHA ये हमने लिख दिया, तो ये हो जाएगा चाहा। तो ये इतना हो गया। अब आगे देख लीजिएगा इस जगह पे क्या है हमारा ए शब्द है, ठीक है। अब इसी प्रकार से कहा गया है, ये यहां से देख लीजिएगा HAVA ये हो गया, और यहाँ पे GAAR ये हो गया, और AHE, तो यहाँ पे हमने लिख दिया AH और फिर यहाँ पे इसको इसने क्या लिखा है देखिए ये लिखा है इसने, यहाँ से हम लिख देंगे CHAYA ये लिख दिया, और यहाँ पे K, तो हमने लिख दिया KA और फिर यहाँ पे DU लिख दिया, और फिर यहाँ से देखा जाए तो यहाँ पे दोस्तों KADU ये रख दिया, KADU ये रख दिया, और फिर यहाँ पे ASTO ये रख दिया। फिर इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा ये इसको क्या लिखा गया CHAHA यहाँ पे ये लिख दिया, और फिर GAAR और फिर आगे हमारा लिखा है PYA, तो PYA इसको लिखा गया, इसमें देख लीजिएगा इसको क्या लिखा है इसने, इसको लिखा है PIU, तो PIU और फिर यहां से देख लिया जाए तो SH, यहां से SH SHAKLO AKLO ये हो गया, फिर ASTO ये हमने लिख दिया ASTO। अब आगे देखेंगे यहाँ पे, तो यहां से अब हमारा निकालना क्या है दोस्तों, ये सबसे पहले CHAHA को निकालिए, तो CHAHA देखिए CHAHA ये यहाँ पे है और CHA और यहाँ पे ये है, दूसरे वाले में भी दिया है, दूसरे वाले में नहीं दिया है। तो इसका कोड देख लीजिएगा, पहले और तीसरे में हमको कॉमन क्या मिल रहा है, तो पहला हमारा ये है और तीसरा ये है, तो PIU PIU हमको दोनों से मिल रहा है, तो PIU हमने यहाँ से लिख लिया, देखिए PIU और PIU। तो कुल मिलाकर के आपको पता हो गया CHA और HA, इसका कोड क्या हो गया हमारा PIU हो गया, PIU हो गया। अब हमको निकालना है HAVA का निकालना है, फिर इसके बाद GAAR का निकालना है, फिर यहाँ पे HAVA का निकालना है। तो एक का तो हमने निकाल लिया दोस्तों। अब आगे देखेंगे तो यहां से अगर हम आगे देखें तो यहां से हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा PIU हो गया। और अब आगे हमारा दूसरा निकालना है HAVA, तो देख लीजिएगा HAVA हमारा देखा जाए तो यहां से देख लीजिएगा HA ये हमारा है HAVA और HAVA हमारा ये यहाँ पे है। तो पहला और दूसरे में देख लीजिए कॉमन क्या मिल रहा है, तो पहले वाले में अगर हम देखें तो पहले और दूसरा, तो पहले और दूसरे में अगर हम देखें तो CHAHA देखिए यहां से देख लीजिएगा हमको क्या मिल गया, ये मिल गया। देखिए CHA ये हमारा CHAHA ये है और CHAHYA हमारा CHA, और यहां से दूसरा हमारा जो था यहां से देखिए CHA यहाँ पे CHA फिर HA यहाँ भी था, ठीक है ना। तो इसके लिए हो जाएगा CHA और यहाँ पे फिर HA, फिर HA, ये हो जाएगा इसके लिए। अब आगे देखें GAAR के लिए, देखिए GAAR हमारा देख लीजिए यहां से हमारा ये मैच हो रहा है, GAAR ये हो गया और GAAR हमारा यहां से देख लीजिएगा ये हो जाएगा दूसरे और तीसरे में। तो दूसरे और तीसरे में देखेंगे तो देखिए ये हमारा ASTO ये यहाँ से कॉमन हो जाएगा, ASTO हमारा ये यहाँ से कॉमन हो जाएगा, तो इसके लिए हो जाएगा ASTO हो जाएगा। अब HAVA, तो देखिए HAVA का अभी हम लोग निकाल चुके हैं, HAVA का निकाल चुके हैं दोस्तों, कितना ये निकाले हैं, HAVA का निकाले हैं, CHAHA ये निकाले हैं। देख लीजिए ऐसा हमारा कहाँ दिया है, PIU PIU और फिर PIU CHAHA ASTO CHAHA D हमारा में दिया गया है, यानी डी ऑप्शन पे दिया गया है। तो 230 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों 230 के बाद दोस्तों 231 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा ये दिया गया है यदि एक कोड भाषा में 834 का अर्थ है एयर एंड कूल, 456 का अर्थ है एयर is fresh, 852 का अर्थ है कूल is wait, और निम्नलिखित विकल्प में से फ्रेश के लिए क्या प्रयोग किया जाएगा। यहां से देख लीजिएगा 834 हमने लिख दिया और इसके लिए बताया गया इसने air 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 and cool, तो हमने लिख दिया एयर एंड यहाँ पे लिख दिया कूल। फिर यहाँ से देखेंगे तो 456 जो हमारा है एयर is fresh, तो यहाँ पे हमने लिख दिया AIR air फिर is fresh, तो यहाँ पे FRESH air is fresh. तो यहाँ पे फिर आगे देखिएगा 852 जो हमारा दिया गया, 852 का अर्थ है हमारा कूल, तो हमने रख दिया कूल is, और यहाँ पे रख दिया वेट, कूल is wait हो गया। तो फ्रेश के लिए हमको बताना था, तो फ्रेश शब्द हमारा दोस्तों देख लीजिएगा ये यहाँ से हमको यहाँ से निकालना है। तो सबसे पहले हम इज के ये दोनों निकाल दें, यहाँ से देख लीजिएगा इज का हम यहाँ से निकालें तो ये हमारा देख लीजिए ये 5 और 5 हमारा यहाँ से निकल जाएगा, इज का बाहर हो गया। अब एयर का हम निकाल दें, देखिए पहले और दूसरे से हमने यहाँ से एयर को निकाल दिया, तो पहले और दूसरे से अगर हम देखें तो पहले और दूसरे से हमको यहाँ देख लीजिए ये 4 मिल जाएगा, ये 4 बाहर कर दिया, बचा क्या यहाँ से फ्रेश का 6 बचा। तो हमारा फ्रेश के लिए क्या कोड हो जाएगा, फ्रेश के लिए हमारा हो जाएगा 6 कोड, 6 ऑप्शन हमारा दिया गया बी पे, तो 231 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 231 के बाद दोस्तों 232 नंबर, और यहां से देख लीजिएगा 232 नंबर में दिया गया है यदि now are never को XENZABYOG लिखा जाता है और नेवर से दैट को ULAXENVAK और नाउ से दिस को ULAZABTAL coded किया जाता है, तो this are that का हमको क्या प्रयोग किया जाएगा, ये हमको बात बताना है।
तो सबसे पहले अगर हम देखें तो यहां से देख लीजिएगा हमारा दिया गया है now or never, now or never, तो हमने यहाँ पे लिख दिया now are never का कोड यहाँ से बता दिया गया ZXEN, फिर ZAB और फिर यहाँ पे YOG, यहाँ पे हमने YOG रख दिया। अच्छा ये बात हो गया। फिर आगे देखेंगे तो हमारा हो जाएगा नेवर, नेवर से that, तो यहाँ पे हमने लिख दिया नेवर से और आगे हमने लिख दिया that. Never say that का कोड यहाँ पे लिखा जाए ULA, तो ULA हो गया, XEN हो गया और VAK हो गया, ये हो गया। फिर नाउ से दिस, तो अब यहाँ पे देख लीजिएगा नाउ, अब आगे हमने लिख दिया से, तो नाउ से और फिर आगे हमने लिख दिया this. Now से दिस को क्या लिखा जाए, इसको लिखा जाए दोस्तों ULA, तो हमने लिख दिया ULA और फिर ZAB, ZAB और TAL ये लिख दिया जाए। तो हमको इसका बताना है this are that, तो यहां से हमको निकालना है क्या दोस्तों, हमको निकालना है दिस, हमने लिख दिया दिस, फिर यहाँ पे लिख देंगे आर और फिर हमारा आगे लिख दिया जाएगा that, this are that का हमको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम दिस का निकालें, तो दिस निकालने के लिए दोस्तों देख लीजिएगा यहाँ पे हमको चाहिए this that दोनों का निकालना है और आर शब्द हमारा इसका भी निकालना है। तो जब यहां से दिस शब्द का निकालेंगे तो सबसे पहले देख लीजिएगा ये जो हमारा से और से दिया गया है दोस्तों देख लीजिएगा, इन दोनों से से हमने क्या किया, इन दोनों को से से दोनों में जो हमारा कॉमन मिला उसको हम हटा देंगे, बाहर फेंक निकाल फेंके। तो यहाँ पे देख लीजिएगा ULA ULA हमने इसको निकाल बाहर फेंका। अब दूसरा देखेंगे नेवर now, दोस्तों देख लीजिएगा नेवर शब्द हमारा यहाँ से देख लीजिएगा ये दिया गया है और नेवर शब्द हमारा यहाँ से ये दिया गया है। तो नेवर पहले और दूसरे में अगर हम देखें तो हमारा XEN, यहां से भी हमारा XEN निकल जाएगा, यहां से भी हमारा XEN निकल जाएगा। तो अब देखिए दूसरे वाले में हमारा दैट बचा, तो दैट के लिए हमारा क्या बचा, VAK बचा, तो यहाँ पे हम लिख देंगे VAK लिख देंगे, VAK हो जाएगा यहाँ पे दैट के लिए VAK। और यहां से देखिए नाउ हमारा यहाँ से ये नाउ शब्द हमारा जो है ये क्या हो जाएगा, इससे निकल जाएगा, और नाउ शब्द हमारा यहाँ से भी निकल जाएगा पहले और तीसरे से। तो पहले और तीसरे से देखेंगे तो ZAB ये हो जाएगा और ZAB हमारा ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये दिस के लिए क्या बचा, यहाँ पे दिस के लिए हमारा बचा TAL, तो यहाँ पे आप रख देंगे TAL। अब बचा R, तो R के लिए यहाँ से दोस्तों देख लीजिए कोड क्या बचा, YOG बचा, तो यहाँ पे हमने रख दिया YOG बचा। तो कुल मिलाकर के आपको यहाँ से पता चल गया TAL YOG VAK, तो TAL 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 YOG VAK दोस्तों यहाँ पे वाक है ना, तो यहाँ से इसको एक बार वापस देख लीजिएगा, ये हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा वाक, तो वाक तो यहाँ पे हमारा यहाँ पे देख लीजिएगा दिया क्या गया है, और यहाँ पे देख लीजिए TAL ये लिखा हुआ है और VAK ये मिला है और YOG हमारा ये मिला है, तो यही हमारा बी ऑप्शन ये हमें पूरा पूरा मिल जाएगा। तो 232 का अगर हम देखें तो बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसलिए दोस्तों हमारा ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ZAB लिखा है, हमको चाहिए VAK चाहिए, तो यही हमारा तीनों लेटर यहाँ मिल रहे हैं। देख लीजिएगा TAL, तो ये देखिए TAL, YOG, तो YOG और VAK, VAK सारे मिल जाएंगे, तो हमारा 232 का बी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 232 के बाद दोस्तों 233 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है यदि this is done को 792, that is remaining को 824 और रिमेनिंग is done को 298 से कोडबद्ध किया जाता है तो कौन सा अंक डन दर्शाता है। तो ये भी हमारा दोस्तों देख लीजिएगा हमारा NTPC 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा है देख लीजिएगा, हमारा लिखा है दिस, तो THIS this is done, तो हमने लिख दिया this is और यहाँ पे आगे हम लिख देंगे डन। इसके लिए कोड क्या किया गया 79 और आगे हमने 2 लिख दिया। फिर आगे लिखा that is remaining, तो यहाँ पे हम लिख देंगे दैट और फिर आगे लिख देंगे is remaining, REMAINING, that is remaining के लिए अगर हम देखें तो 824 हो जाएगा। रिमेनिंग is done, अब दोस्तों देख लीजिएगा रिमेनिंग is done, तो यहाँ पे हम लिख देंगे REMAMAINING, remaining is done, तो यहाँ पे हमने लिख दिया रिमेनिंग is done के लिए कोड क्या हो जाएगा, इसके लिए हो जाएगा 298 हो जाएगा। हमको बताना है डन शब्द का निकालना है, तो अगर हम देखें डन शब्द का तो देख लीजिए सबसे पहले अगर हम देखें तो देख लीजिए ये इज हमारा यहाँ भी मौजूद है, इज हमारा यहाँ भी मौजूद है, इज हमारा यहाँ भी मौजूद है। तो तीनों में अगर हम देखें तो हमको क्या मौजूद है मिल जाएगा, तीनों में अगर हम देखें तो हमको दो शब्द दो मिल जाएगा, यानी कि यहाँ भी दो मौजूद है, यहाँ भी दो मौजूद है, यहाँ भी दो मौजूद है। तो हमने इसको यहाँ से हटा दिया, हमको डन का चाहिए। तो अब देख लीजिएगा डन हमारा यहाँ पे पहले वाले में डन शब्द लिखा हुआ है और डन हमारा यहाँ पे दूसरे वाले में भी डन लिखा हुआ है। तो पहले और तीसरे में डन जो लिखा है, पहले और तीसरे से आप इनको हटा दीजिए, पहला हमारा ये है, तीसरा हमारा ये है। तो इसमें दोनों में देख लीजिए कॉमन क्या मिल जाएगा, यहाँ पे हमको 9 कॉमन मिल जाएगा और यहाँ से भी हमको 9 कॉमन मिल जाएगा। तो हमारा क्या हो जाएगा, डन शब्द के लिए क्या हो जाएगा, डन शब्द के लिए हमारा 9 बन जाएगा। 9 हमारा दिया गया डी पे, तो 233 का हमारा डी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 233 का हमारा यहाँ पे डी राइट हो गया और आगे देखेंगे हम लोग 234 नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों ये दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों देख लीजिएगा दिया ये गया है कि यदि you are John को NET LET FAT के रूप में लिखा जाता है, यानी कि इसको ये लिखा जाता है, और who are you को LET WET NET के रूप में और जॉन is good को गेट सेट फैट के रूप में लिखा जाता है, तो कौन शब्द इज को दर्शाएगा? तो यहां से देख लीजिएगा। अब हम यहाँ पे क्या कर पाएंगे दोस्तों, ये भी हमारा RRB NTPC में हमारा 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से देख लीजिएगा, ये हमारा लिखा है you are John, तो यहां से हम क्या लिख देंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे यू, आगे लिख देंगे आर और यहाँ पे लिख देंगे जॉन, तो JHO और यहाँ पे N, तो you are John को हम देखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे NET, फिर LET और फिर यहाँ पे FAT, ये हमने लिख दिया यहाँ पे। अच्छा ये हो गया। फिर who are you, तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा हु और आगे लिख देंगे आर और यहाँ पे लिख देंगे यू, तो who are you को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा है हमारा LET लिखा है और यहाँ पे WET लिखा है और फिर यहाँ पे हमारा NET लिखा हुआ है। फिर ऐसे ही यहाँ पे हमारा लिखा गया है JHONN John is good, तो यानी जॉन is हम गुड लिख लेंगे, जॉन is good, तो जॉन is good को हमारा यहाँ पे देख लीजिए लिखा गया है, तो गेट सेट फैट, यहाँ पे हमने लिख दिया गेट सेट और आगे लिख दिया फैट, ये लिखा है। तो हमको इज शब्द के लिए कह रहा कोड क्या दर्शाया जाएगा, ये बात बतानी है। तो सबसे पहले इज हम देखें तो तीसरे वाले में हमको यहाँ से इज मिल रहा है, तो यहाँ से हम सबसे पहले क्या करेंगे, जॉन को उड़ा देंगे और गुड को हटा देंगे। जॉन और गुड को हटा दिया जाएगा, जो इज बचेगा तो इज के लिए यहाँ से जो बचेगा वही हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो कैसे हटाएंगे इसको देख लीजिएगा। सबसे पहले अगर हम देखें तो जॉन शब्द हमारा ये यहाँ पे लिखा है तीसरे वाले लाइन पे, और जॉन शब्द हमारा पहले वाले पे लिखा है, हमने ये पहले वाले पे लिख लिया, तो ये बात हो गई। तो पहले और तीसरे में अगर देखेंगे तो पहले और तीसरे में हमारा कौन सा मैच हो रहा है, पहले और तीसरे में हम यहां से देखेंगे तो हमारा FAT यहां से निकल जाएगा। पहले और तीसरे से हमको क्या निकल जाएगा दोस्तों, FAT निकल जाएगा। अब देखिए इज बचा और गुड बचा, तो इज और गुड में जब हमारा बचेगा, और इज और गुड तो कहीं कॉमन हो नहीं रहा है, जब ये कॉमन हो नहीं रहा तो अब हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि इज और गुड के लिए क्या होगा, इज के लिए गेट होगा कि सेट होगा, तो यहां से डिसाइड नहीं हो पाएगा। तो यानी कि इसका मतलब हो जाएगा डी ऑप्शन राइट है, यानी निर्धारित नहीं किया जा सकता, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा 234 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। दोस्तों कैसे राइट हो जाएगा आपको मैंने बताया, यहां से देख लीजिए ना तो इज किसी में मिल रहा है ना तो गुड मिल रहा है, तो अब हम निर्धारित ही नहीं कर पाएंगे इज के लिए गेट होगा कि सेट होगा, यानी कि इज और गुड के लिए हम निर्धारित नहीं कर पाएंगे, यानी कि हमारा 234 का हमारा डी के साथ यहाँ पे क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 234 के बाद दोस्तों हमारा यहाँ पे 235 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा है कि यदि RU Sam को RIAIKI लिखा जाता है और ऑल हेट you को VILIRI और ऑल are fake को MIAILI हो तो निम्न में से कौन सा विकल्प हेट के लिए प्रदर्शित या प्रयुक्त किया जाएगा।
क्वेश्चन को पूरा लिख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है हमारा RU RU Sam, तो हमने लिख दिया RU Sam. इसके लिए यहाँ पे लिखा क्या गया है, RI लिखा गया है, AI लिखा गया है और यहाँ पे KI लिखा गया, हमने ये लिख दिया। फिर आल हेट you, तो यहाँ पे हमने लिख दिया आल, अब आगे हेट, फिर यहाँ पे हमने यू लिख दिया। आल हेट you को यहाँ पे देखें तो हमारा VI, तो हमने लिख दिया VI, फिर LI, तो यहाँ पे हमने LI लिख दिया, फिर आगे हमारा RI, तो हमने RI लिख दिया। फिर आगे देखेंगे तो यहाँ पे हमारा देख लीजिएगा आगे दिया गया है आल आर फेक, तो यहाँ पे हमने लिख दिया आल आर, यहाँ पे फेक FAKE। तो इसके लिए कोड क्या लिखा गया है, इसके लिए लिखा गया है MI, फिर लिखा है AI और फिर लिखा है हमारा LI। तो हमको हीट शब्द के लिए निकालना है, तो हीट शब्द हमारा यहाँ पे दोस्तों देख लीजिएगा ये है दूसरे वाले पे। तो यहाँ से सबसे पहले हम क्या करें, आल को गैप करें और यू को गैप करें, तब जाके हम कहीं से निकाल पाएंगे हीट शब्द का। तो देखिए आल शब्द हमारा यहाँ से देख लीजिएगा ये दूसरे और तीसरे पे मैच हो रहा है, तो दूसरे और तीसरे पे अगर हम देखें तो यहाँ से हमारा दोस्तों देख लीजिएगा ये हमारा हो जाएगा ये LI, और यहाँ से भी ये LI हमारा ये आल के लिए निकल गया। हमको हीट का चाहिए, अब यू का निकाल दें, तो यू का देखेंगे तो दोस्तों देख लीजिएगा यू हमारा दूसरे वाले से मिल गया, यू हमारा पहले वाले से मिल गया। तो अब यहां से देख लीजिएगा यहां से हमारा RI दूसरे वाले मिल गया, RI हमारा पहले वाले मिल गया, तो ये इतना हो गया। अब आगे देखा जाए तो हीट हमारा ये था, यहां से हीट शब्द के लिए देखा हीट शब्द के लिए हमारा क्या बचा, VI बचा है। तो हीट शब्द के लिए आपका यहाँ से कोड क्या हो गया, VI हो गया। तो VI इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर 235 का हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 235 के बाद दोस्तों 236 नंबर, और यहां से देख लीजिए 236 नंबर हमारा दिया गया है। इस पे कहा गया कि एक कोड के अनुसार ब्लू is black को 127 लिखा जाता है, black is beautiful and fun को 95214 एवं rose is black and beautiful को 52189। तो कौन सा अंक रोज को दर्शाता है, ये भी हमारा एनटीपीसी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे इसने दिया है वैसा हम इसको लिख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिएगा सबसे पहले इसने लिखा है ब्लू, तो हमने लिख दिया ब्लू is black, तो हमने लिख दिया ब्लू is black, तो यहाँ पे BLACK। Blue is black को इसने क्या लिखा है, ब्लू is black को इसने लिखा 1, फिर आगे लिखा 2, फिर आगे लिखा 7। फिर आगे हम देखें तो यहाँ पे लिखा है इसने black BLACK, black is beautiful, तो हमने लिख दिया black is beautiful BEAUTIFUL, black is beautiful and fun, आगे लिखा है एंड फन, तो यहाँ पे हमने लिख दिया फन, तो ये हो गया। फिर यहाँ पे आगे देखेंगे तो हमारा ये हो जाएगा 9521 थोड़ा सा दूर दूर करके लिख देते हैं दोस्तों, ताकि आपको यहाँ से क्वेश्चन समझने में आसानी जाए। तो यहाँ से हम देखेंगे तो इसने क्या लिखा है, इसको लिखा 9 लिखा है, फिर 5 लिखा है, 2 1 लिखा है, फिर 1 लिखा है, फिर हमारा 4 लिखा है, हमने ये लिख दिया। फिर आगे रोज is black, तो आगे हम लिख देंगे रोज is black, तो हमने रोज is black लिख दिया। और आगे और कुछ लिखा है एंड ब्यूटीफुल आगे लिखा है, तो हमने लिख दिया ब्यूटीफुल, BEAUTIFUL। हमने अब इसका देख लीजिए, इसका कोड इसने क्या बताया है, इसका बताया है 5252189 189 हमने ये लिख दिया। तो कह रहा है रोज शब्द के लिए हमारा यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, रोज शब्द के लिए कौन सा अंक प्रयोग में लाया जाएगा। तो यहाँ से सबसे पहले आप रोज देखिए कहाँ लिखा है। रोज अगर हम देखें तो यहाँ से हमारा देख लीजिए तीसरे वाले में पहला ही लेटर हमारा रोज है। तो यहाँ से अगर देखें तो सबसे पहले अगर हम देखें तो देख लीजिएगा सबसे पहले ब्लू, तो ब्लू के लिए हमारा दोस्तों देख लीजिएगा ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा ये हो जाएगा। ब्लू के लिए हमने ऐसे बना दिया और यहां से हमारा ब्लू के लिए हमने ये बना दिया ऐसे। फिर यहां भी हमने ब्लू के लिए ये ऐसे बना दिया और फिर देखिए तीनों में हमारा is is common हो रहा है, तो तीनों में हमारा देखिए इज हमारा कॉमन है, तीनों में हमको कॉमन क्या मिल जाएगा, यहां से हमको 2 मिल जाएगा, तो यहां से हमने 2 लिख दिया। फिर आगे देखेंगे तो यहां से हमारा ये 2 हो जाएगा और यहां से भी हमारा ये 2 हो जाएगा। अच्छा, ये तीनों में हमारा 2 हो गया। फिर हमको रोज का निकालना है, तो रोज के लिए अब देखिए दोस्तों यहां से क्या हो जाएगा, ब्लैक ब्लू। पहले आप यहाँ पे देखिए ब्लैक शब्द हमारा ये यहाँ पे लिखा है, ब्लैक शब्द हमारा ये यहाँ पे लिखा है, ब्लैक शब्द हमारा ये यहाँ पे लिखा है, तो तीनों में हमारा ब्लैक शब्द ये यहाँ से कॉमन मिल जाएगा। देख लीजिए ब्लैक यहाँ से हटा देंगे और ब्लैक हम यहाँ से निकाल फेंकेंगे और ब्लैक हम यहाँ से भी निकाल फेंकेंगे। तो देख लीजिएगा हमने ब्लैक को जब फेंका तो इन तीनों में देख लीजिएगा हमको कॉमन क्या मिल रहा, तीनों में अब हमको यहाँ से एक मिल रहा, तो हमने एक को यहाँ से फेंका और यहाँ से भी एक को निकाल फेंका और यहाँ से भी हमने एक को निकाल फेंका। ठीक है, ये हो गया। अब आगे देखेंगे हमको अब किसको गैप करना है दोस्तों, देख लीजिएगा एंड को अगर हम गैप कर दें, ये जो हमारा एंड शब्द है तो एंड शब्द के लिए हम सीधा सीधा गोला बना देते हैं ये, और यहाँ भी एंड शब्द के लिए सीधा सीधा हम गोला बना देते हैं ये। तो दूसरे और तीसरे में हमारा देख लीजिए कॉमन क्या मिल रहा है, तो दूसरे और तीसरे में हमारा यहाँ पे देखिए दूसरे और तीसरे में एंड शब्द और ये ब्यूटीफुल शब्द भी हमारा गायब हो जाएगा। ब्यूटीफुल शब्द को भी आप यहाँ से क्या कर दीजिए, गायब कर दीजिए। यहाँ से हमने ब्यूटीफुल शब्द को भी क्या कर दिया, यहाँ से गायब कर दिया। यहाँ पे हमने थोड़ा सा ऐसे बना दिया, यहाँ पे ब्यूटीफुल को हमने यहाँ से ब्यूटीफुल को भी गायब कर दिया। अब देख लीजिएगा तो यहाँ से कुल मिलाकर के हमारा ये 9 हमारा गायब हो जाएगा, ये हमने यहाँ से 9 को गायब कर दिया और फिर यहाँ से यहाँ से भी हम क्या करेंगे, 9 को गायब कर देंगे, ये हमारा 9 निकल गया। और फिर यहाँ से देखा जाए तो ये हमारा 5 भी पूरा पूरा निकल गया। अब बचा देखिए नीचे हमारा, नीचे लास्ट वाले में क्या बचा, केवल रोज बचा, और रोज के लिए हमारा क्या बच रहा है यहाँ पे 8 हमारा लेटर बच रहा, क्या गिनती बच रही है 8। तो रोज के लिए हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा 8, 8 हमारा दिया गया बी पे, तो 236 का हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे और अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। 236 के बाद दोस्तों 237 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिए, दिया ये गया कि यदि किसी कोड के अनुसार बुक is big को 756 है और बिग is story को 764, स्टोरी बुक is interesting को 4356 लिखा जाता है, तो कौन सा अंक इंटरेस्टिंग के को दर्शाता है। ये हमारा RPF SI के 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है कि यदि किसी कोड के अनुसार बुक is big, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बुक, आगे लिख देंगे बुक is big को कोड इसने क्या बता दिया, बुक is big का कोड बता दिया गया 756 बता दिया गया है। बिग is story, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बिग is story को हम देख लीजिए यहाँ पे क्या लिखा गया है 764, हमने 764 लिख दिया। स्टोरी तो हमने लिख दिया यहाँ पे स्टोरी बुक, स्टोरी बुक, आगे हमने लिख दिया story book, story book is interesting, यानी कि इंटरेस्टिंग, यानी कि हमने इसके लिए क्या देख लीजिए इंटरेस्टिंग के लिए क्या लिखा है, इसके लिए लिखा है हमारा 4356 लिखा हमने 4356 लिख दिया। तो अब यहां से देखिए इंटरेस्टिंग के लिए हमको बताना है। सबसे पहले अगर हम देखें यहाँ पे देख लीजिएगा, सबसे पहले इज शब्द हमारा ये है, इज शब्द हमारा ये है, इज शब्द हमारा ये है, तो तीनों से हमको कॉमन यहाँ से क्या मिल जाएगा, तीनों से अगर हम देखें तो हमको तीनों फॉर्मेट में हमको 6 कॉमन मिल जाएगा। तो 6 यहाँ से हमने गायब किया, यहाँ भी 6, यहाँ भी हमने 6 को गायब कर दिया, ठीक है। फिर आप देखें तो यहाँ पे स्टोरी को गायब कर दिया जाए दोस्तों, तो स्टोरी शब्द हमारा देख लीजिए ये यहाँ पे है, ये हमने स्टोरी को यहाँ से गायब कर दिया और स्टोरी शब्द को यहाँ से भी हमने दूसरे वाले से भी गायब कर दिया। और फिर आगे देखेंगे तो ये हमारा ये हो गया, दूसरे और तीसरे वाले से स्टोरी शब्द हमारा गायब हो गया। तो दूसरा हमारा ये है और तीसरा यहाँ से हमने 4 को गायब कर दिया, देख लीजिएगा ये 4 हमारा हो जाएगा। और यहाँ से भी हमने 4 को क्या कर दिया, 4 को यहाँ से भी हमने गायब कर दिया, 4 4 हमारा गायब हो गया। अब बचा हमको इंटरेस्टिंग का निकालना है, बुक शब्द हमारा ये यहाँ पे दिया गया है, तो इस बुक शब्द को हम क्या कर देंगे, इस बुक शब्द को हमने यहाँ से ये इसमें किया और बुक शब्द हमारा यहाँ से ये पहले और तीसरे में मिल गया। पहले और तीसरे में देख लीजिए अब हमको क्या कॉमन मिल रहा है, पहला और तीसरा, तो पहला और और तीसरा बुक शब्द, बुक शब्द हो गया, तो बुक शब्द के लिए यहाँ पे देख लीजिएगा 3 5 बच रहा है और यहाँ से तो हमारा 7 5 बच रहा है, तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से आप 5 को बाहर निकाल फेंकिए, यहाँ से भी 5 को बाहर निकाल फेंकिए। तो अब इस जगह पे हमारा देखिए क्या बचा, इंटरेस्टिंग शब्द बचा है और लेटर हमारा क्या बचा 3। तो इंटरेस्टिंग शब्द के लिए हमारा क्या हो जाएगा, इंटरेस्टिंग के लिए हमारा हो जाएगा यहाँ से 3 हो जाएगा, 3 हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा 237 का ए के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 237 के यहाँ पे हमने ए राइट किया और आगे देखेंगे 238 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दोस्तों दिया गया है कि किसी निश्चित कूट भाषा में 415 का अर्थ है मिल्क is hot और इसका 415 का मिल्क is hot और 18 का अर्थ है हॉट सूप और 895 का अर्थ है सूप is tasty हो, तो कौन सी संख्या टेस्टी शब्द का को दर्शाएगी या दर्शाता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो 415, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे 4, हमने 4 लिख दिया, 1 लिख दिया और फिर आगे 5 लिख दिया। 415 का अगर हम कोड देखें तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा मिल्क, मिल्क लिख दिया, is hot, तो यहाँ पे मिल्क is यहाँ पे हो जाएगा हॉट। और फिर 18 का अगर हम कोड देखें तो 18 का कोड हमारा हो जाएगा hot soup, SOUP, hot soup हो जाएगा। 895 का अगर देखें तो 89 और आगे हमारा 5 का अर्थ है, 895 का अर्थ है SOUP, soup is tasty, तो हमने लिख दिया सूप is tasty, TASTY, ये हो जाएगा। तो अब हमको टेस्टी शब्द के लिए निकालना है, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पे देख लीजिए हम सबसे पहले सूप के लिए ये गैप कर दिया, यहाँ से भी सूप के लिए गैप कर दिया, तो पहला, दूसरा और तीसरे वाले से यहाँ पे हमारा 8 गायब हो जाएगा, यहाँ से भी हमारा 8 गायब हो जाएगा। इज शब्द के लिए देखिए हमारा ये गायब हो गया, यहाँ से भी इज शब्द के लिए, तो इज शब्द के लिए देखा जाए तो यहाँ पे हमारा 5 हो गया, यहाँ भी हमारा 5 हो जाएगा, गायब हो जाएगा। बचा क्या हमारा टेस्टी शब्द के लिए 9 बचा, तो टेस्टी शब्द के लिए हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा 9 हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन नंबर देखें तो हमारा 238 का सी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 238 के बाद दोस्तों हम लोग 239 नंबर क्वेश्चन, और 239 नंबर क्वेश्चन में देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है, कहा गया किसी निश्चित कूट भाषा में 324 का अर्थ है are you all right, 783 का अर्थ है you come home और 9271 का अर्थ है we are at home. कौन सा अंक कम दर्शाता है, यहाँ पे देख लीजिएगा 324 जो हमने लिखा इसका अर्थ इसने क्या बता दिया, इसका अर्थ बता दिया are you all right, are you all right, ALRIGHT, all you all right, और 7 8 और यहाँ पे 3, इसका अर्थ बताया गया है you come home. यहाँ पे हमने लिख दिया you come, तो यहाँ पे हमने you come आगे लिख दिया home, you come home. 9271, अब आगे देखिए 9271, इसके लिए अगर देखें 9271 का अर्थ है we are eight, तो हमने लिख दिया we are eight और यहाँ पे हमने लिख दिया होम। अब देखेंगे कौन सा अंक कम दर्शाता है, तो दोस्तों कम के लिए अगर हम देखें तो कम शब्द के लिए हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से, तो कम शब्द के लिए हमको निकालना है, तो कम शब्द हमारा दूसरे वाले में दिया गया है, तो सबसे पहले हम यू को गैप करेंगे और होम को गैप कर देंगे। देख लीजिए कि यहाँ से अगर हम होम को गैप कर दें दोनों में, ये हमारा होम होम मैच हो रहा है, तो यहाँ से देखें तो हमारा कौन सा मैच हो जाएगा दोस्तों, देख लीजिए ये हमारा 7 और यहाँ से ये 7 हमारा क्या हो जाएगा, ये पूरा हमारा गायब हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा 7 और यहाँ से गायब हो गया। हमको अब यू को गायब करना है, तो यू को देखेंगे तो यू हमारा दूसरे वाले से ये गायब हो गया, पहले वाले से यू हमारा ये गायब हो गया। तो यहाँ से देखें तो दूसरा और तीसरा, यहाँ पे हमारा 3 गायब हो जाएगा, यहाँ भी हमारा 3 गायब हो जाएगा। तो कम के लिए हमारा क्या बचा दोस्तों, 8 बचा। तो कम के लिए हमारा कोड क्या हो जाएगा, यहाँ से 8 हो जाएगा। 8 दिया गया है ए पे, तो 239 का हमारा ए के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट बन जाएगा। आगे दोस्तों यहाँ पे हमारा 240 नंबर क्वेश्चन पे दिया गया, कहा गया कि यदि how are you को NEKISE में, वेयर are you को NEBLSE में और you where here को BLNEJO में लिखा जाता है, तो how you here को संभावित भाषा में क्या लिखा जाएगा। तो यहां से अगर हम देखें तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा गया है हाउ, हमने हाउ लिख दिया, और फिर आगे लिखा है आर और फिर आगे लिखा है you. How are you को इसने क्या बता दिया है, इसने बता दिया है कि NE फिर आगे KI और फिर आगे SE लिखा जाता है। फिर इसने बताया है कि वेयर, तो हमने लिख दिया वेयर, are तो हमने यहाँ पे लिख दिया आर और you. Where are you को इसने क्या बताया है, इसने बताया है NE और फिर आगे BL और फिर आगे SE में, और you where here, तो यहाँ पे हम लिख देंगे you where, तो यहाँ पे WHERE you where here, तो यहाँ पे HERE, इसको लिखा जाता है दोस्तों BL, तो हमने BL लिख दिया और फिर आगे NE, NE के बाद हमने JO लिख दिया। हमको बताना है दोस्तों फार्मूले, या फार्मूला कहना है दोस्तों, यहाँ पे हमको बताना है हाउ और आगे यू और फिर आगे हियर, ये हमको इसका कोड निकालना है। तो इसका निकालते जाएंगे, जो आएगा इसके नीचे हम पुट करते जाएंगे। देख लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले देख लीजिएगा हमको यू का, तो यू हमारा देख लीजिए यहाँ से भी हमको यू मिल गया और यहाँ से भी हमको यू मिल गया और यहाँ से भी हमको यू मिल गया। तो तीनों में अगर देखेंगे तो आपको कॉमन क्या मिल जाएगा, तीनों में देख लीजिएगा हमको NE यहाँ भी मिल रहा है, NE हमको यहाँ भी मिल रहा है, NE हमको यहाँ भी मिल रहा है। तो यू के लिए हमको कंफर्म हो गया कि NE हम रखेंगे, तो NE हमने रख दिया। फिर आगे देखेंगे तो how, how शब्द हमारा दोस्तों देख लीजिएगा, यहाँ से अगर आर को हम निकाल दें, देख लीजिएगा आर शब्द हमारा यहाँ से देख लीजिएगा, ये हमारा आर यहाँ से निकल जाएगा और यहाँ से हमारा ये SE निकल जाएगा। तो आर का तो हमको नहीं चाहिए, लेकिन हमने आर को निकाल दिया। अब बचा हाउ, तो हाउ जो शब्द बचा हाउ के लिए क्या बच जाएगा हमारा, KI बच जाएगा, तो हमने हाउ के लिए KI लिख दिया। अब हियर शब्द, तो हियर शब्द हमारा जैसे देखिए ये है, तो वेयर, जैसे यहाँ से दोस्तों देख लीजिएगा वेयर हमारा ये है, वेयर का हमारा दोस्तों ये है।
तो दूसरे और तीसरे से हम देखें, दूसरा हमारा ये है, क्या है दोस्तों BL, यहाँ भी हमारा BL हो जाएगा, तो वेयर के लिए BL हो जाएगा। अब हेयर के लिए यहाँ पे देख लीजिए क्या बचा, हेयर के लिए हमारा JO बचा, तो यहाँ पे हम रख देंगे JO। तो हमारा क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा KINE, तो KINEJO, ये हमारा 240 का ए के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 240 के बाद दोस्तों हम लोग 241 नंबर, और यहाँ पे देख लीजिएगा दिया गया किसी निश्चित कोड भाषा में 329 का अर्थ है you are bad, you are bad, और 419 का अर्थ है बैड is good. तो 195 का अर्थ नथिंग is bad है, तो डॉट डॉट गुड दर्शाता है। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा 3 2 आगे 9, 3 2 9 का अर्थ हमने यहाँ पे क्या बताया, यहाँ पे बताया you are bad, तो हमने लिख दिया you are, आगे लिख दिया दोस्तों बैड लिख दिया। फिर यहाँ पे हम देखेंगे तो 419 का अर्थ इसने क्या बताया है, 49 का अर्थ बताया बैड is, हमने लिख दिया बैड is, यहाँ पे लिख दिया गुड, बैड is good लिख दिया। फिर आगे देखेंगे तो 195 का अर्थ यहाँ पे बताया है, 195 का अर्थ बताया है नथिंग, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा नथिंग is bad, तो हमने यहाँ पे लिख दिया नथिंग is यहाँ पे बैड, ये हो गया। तो यहाँ पे अब देखें हमको गुड शब्द का दर्शाता है, गुड हमारा क्या दर्शाएगा, तो हमको गुड यहाँ से देख लीजिए ये गुड का निकालना है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इज हमारा ये निकल जाएगा, इज हमारा ये निकल जाएगा, तो यहाँ से हमारा 9 निकल जाएगा, यहाँ से 9 निकल जाएगा। अच्छा, तो यहाँ से 9 तो हमारा ऊपर भी दिया गया है ना, तो यहाँ पे हमारा कुल मिलाकर के ये 9 नहीं निकलेगा, यहाँ से हमारा क्या निकल जाएगा, इस जगह से हम निकाल देंगे दोस्तों 1 को निकाल फेंकेंगे, किसको निकाल फेंकेंगे, 1 को। तो यहाँ से हमारा ये 1 ये निकल जाएगा, 1 ये निकल जाएगा, ठीक है। अब अगर हम देखें तो अब हमको क्या निकालना है, बैड को हटा फेंकना है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा बैड को अगर हम देखें तो बैड हमारा ये है, बैड हमारा यहाँ पे ये है और बैड हमारा यहाँ पे ये है। तो बैड में देख लीजिएगा दोस्तों हमारा 9 यहाँ से भी हट जाएगा, 9 हमारा यहाँ से भी हट जाएगा, 9 हमारा यहाँ से भी हट जाएगा। नथिंग के लिए पूछा है, गुड के लिए पूछा, अच्छा तो गुड हमारा देख लीजिए दूसरे में क्या बच रहा है, यानी 4 बच रहा है, तो गुड के लिए इस जगह पे हमारा क्या वैल्यू आ जाएगा 4, तो 4 हमारा दिया गया है बी पे, तो 241 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे 241 बाद दोस्तों 242 नंबर क्वेश्चन, और 242 नंबर क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी गुजारिश है हमारी। दोस्तों अगर आपको वीडियो और सीरीज हमारी पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, और दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा। साथ में दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। दोस्तों ग्रुप में जुड़ने से बेनिफिट आपको बहुत सारे मिलेंगे। बेनिफिट इस बात को मिलेंगे दोस्तों, अगर आप इन सारे क्वेश्चनों का हल सहित पीडीएफ चाहते होंगे तो पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। साथ में दोस्तों यदि आप किसी भी प्रकार की कोई बुक वगैरह का भी पीडीएफ चाहते होंगे तो आपको उन किताबों का भी पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और दोस्तों यदि आपके किसी प्रकार के मैथ और रीजनिंग से रिलेटेड कोई भी प्रकार के डाउट या डाउट हो तो आप वहां पे ग्रुप में भेज करके उसका सोल्यूशन भी प्राप्त कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रकार का किसी प्रकार का राय या सुझाव हो दोस्तों, राय या सुझाव हो तो आप अपनी राय और सुझाव भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो का कोई भी पार्ट थोड़ा सा भी पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ में दोस्तों बेल घंटा जरूर दबा लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको नए नए रेलवे भर्ती से रिलेटेड जो हमारी जानकारियां हैं वो नए नए समय पर और टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे हमारा 242 नंबर क्वेश्चन दिया गया है। कहा गया यदि गुड is fair को ये लिखा जाता है, who is good को ये लिखा जाता है, you are good God को ये लिखा जाता है, तो कौन सा कोड is को दर्शाता है, हमको इज को बताना है। तो यहां से देख लेंगे, सबसे पहले यहाँ पे जो लिखा हमारा गुड is fair, तो यहाँ पे हमने लिख दिया good is fair, FAIR। Good is fair का हमारा हो जाएगा GE, हमने GE रख दिया, फिर SE SE रख दिया, FA FA रख दिया, who is good, who is God, अब हमने यहाँ पे रख दिया हु, फिर आगे इज, फिर यहाँ पे गॉड। Who is God का अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा GE हो जाएगा, WE हो जाएगा और फिर यहाँ पे हमारा FA हो जाएगा। फिर देखेंगे तो हमारा you are God, तो हमारा ये हो जाएगा you are, यहाँ पे हो जाएगा गॉड, तो you are God का हो जाएगा हमारा NE LE और फिर यहाँ पे FA। तो यहाँ पे हमको इज शब्द का बताना है। तो दोस्तों देख लीजिएगा इज हमारे यहाँ पे कॉमन है, इज हमारा यहाँ पे कॉमन है, तो दोनों में हमको कॉमन अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमको कई सारी चीजें मिल जाएंगी। तो यहाँ पे GOOD, अच्छा गॉड है, यहाँ पे GOOD है, अच्छा तो कुल मिला के ये तो हमारा मैच नहीं होगा ना, तो कुल मिला के इज का हमारा जो हो जाएगा। अब इज के लिए देखिए यहाँ पे इज के लिए हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे इज, तो यहाँ पे FA FA, अच्छा ये हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के आगे हम देखें तो ऐसा कर सकते हैं, इसमें हम तीनों में हमको यहाँ से देखा जाएगा कॉमन, तो हमारा क्या हो जाएगा, ये तो बनेगा नहीं दोस्तों। तो कुल मिलाकर के यहाँ से देख लीजिएगा हमारा ये गुड का हमको निकालना है ना, इज का निकालना है ना, इज का इज दर्शाता है दोस्तों हमारा किसका, GE। अब दोस्तों देख लीजिएगा GE हमारा यहाँ पे कहाँ पे दिया गया है, बी पे दिया गया है, तो हमारा बी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, GE हमारे इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट बनेगा। तो यानी कि ऑप्शन नंबर अगर देखें तो 242 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब दोस्तों आपको कंफ्यूजन होगा FA, तो FA तो देख लीजिए इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे तीनों में FA FA मिल रहा है ना, तो यहाँ पे हमारा इस तो तीनों में है नहीं, तो इसलिए हमारा GE ही हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। GE का क्या हो जाएगा दोस्तों, इज बन जाएगा, यही हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। और आगे देखेंगे हम लोग 243 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है यदि समर is hot को DEFEBA और कम कोल्ड समर को JAHABA और विंटर is cold को PAJADE कोडबद्ध किया जाता है तो कम हॉट विंटर को डॉट डॉट कोडबद्ध किया जाएगा। तो यहां से देख लीजिएगा समर is hot, तो यहाँ पे अगर हम लिखेंगे समर is hot, तो यहाँ पे हमने दिया समर SUMMER SUMMER, summer is hot, तो हमने यहाँ पे लिख दिया समर is hot, तो हमने यहाँ पे रख दिया DE DE हो गया, फिर आगे FE FE, फिर आगे हमने आ रहा BA, तो हमने BA रख दिया। कम कोल्ड, तो यहाँ पे हमने लिख दिया कम, फिर आगे कोल्ड, कम कोल्ड समर, तो SUMMER। फिर यहाँ पे अगर देखा जाए तो दोस्तों हमारा इसका कोड दिया गया है JA, फिर आगे HA, फिर आगे हमारा BA दिया गया है। फिर विंटर is cold, तो आगे हम लिखेंगे तो यहाँ पे विंटर, हमने विंटर is cold, हमने विंटर is cold लिख दिया। और इसके लिए हमारा दोस्तों क्या कोड यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दिया गया PA, फिर आगे JA, फिर यहाँ पे DE, ये दिया गया है। हमको निकालना किसका है दोस्तों, हमको निकालना है कम हॉट विंटर को क्या लिखा जाएगा। देख लीजिएगा हम लिखेंगे कम हॉट, हमने यहाँ पे लिख दिया कम हॉट विंटर, तो यहाँ पे हमने लिख दिया WINTER, come hot winter को क्या कह रहा है लिखा जाएगा। तो कम के लिए निकालें, हॉट के लिए निकालें और विंटर के लिए निकालें। तो कम शब्द हमारा देख लीजिएगा यहाँ पे ये है, और हॉट शब्द हमारा देख लीजिएगा कम हॉट, हॉट शब्द हमारा ये है, और विंटर हमारा, विंटर शब्द हमारा ये है। तो सबसे पहले हम ऐसा कर देते हैं, तो ये इज है, यहाँ पे इज है, हमने इज को यहाँ से गैप कर दिया। पहले और तीसरे में देख लीजिएगा, पहले और तीसरे में हमको कॉमन क्या मिल रहा है, पहले और तीसरे में अगर देखेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए DE यहाँ भी है और DE हमारा यहाँ भी है, तो हमने इज का यहाँ से ये खलास कर दिया, यानी इज को खत्म कर दिया। अब अगर देखेंगे कोल्ड, तो कोल्ड शब्द हमारा देख लीजिएगा यहाँ पे हमारा दूसरे में मौजूद है, और कोल्ड शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिएगा तीसरे में मौजूद है। तो दूसरे और तीसरे में देख लीजिएगा क्या क्या मौजूद है। दूसरे और तीसरे में अगर देखेंगे तो JA हमारा मौजूद है, यहाँ भी हमारा JA मौजूद है, तो यहाँ से ये भी काम इसका खल्लास हो जाएगा। अब बचा देखिए विंटर बचा, और विंटर का कोड यहाँ पे क्या बचा PA, तो हमने विंटर की जगह पे PA रख दिया। अब यहाँ से तुमको ये बात पता चल गई। अब दोस्तों देख लीजिए समर, समर शब्द का दोस्तों देख लीजिएगा, अगर यहाँ से देखेंगे तो हमने इसको थोड़ा सा इस टाइप से बना दिया तो ताकि ये डिफरेंट हो जाए डायग्राम, और यहाँ से हमने ये बना दिया। यहाँ से दोस्तों हमने क्या बनाया, ऐसे बना करके इसको ये इस प्रकार से बना दिया। तो समर शब्द का देखिए पहले और दूसरे से निकल गया। तो यहाँ से देख लीजिएगा हमारा ये हमारा इस टाइप से हो जाएगा, ये BA यहाँ से निकल गया, और यहाँ से हम इसको भी हम इसको क्या कर देंगे, BA यहाँ पे निकाल देंगे। तो यहाँ पे कम शब्द का हमारा क्या बचा, कम शब्द का दोस्तों हमारा देख लीजिएगा क्या बचा, यहाँ पे कम हमको निकालना है, कम का हमारा HA बचा, तो हमने यहाँ पे रख दिया HA रख दिया। हमको क्या बचा निकालने के लिए, हार्ट शब्द का, तो हार्ट हमारा दोस्तों देख लीजिए यहाँ से भी हमारा क्या बचा, FE बचा है, तो हार्ट का आप FE लिख देंगे, तो HAFEPA, तो यहाँ पे देखिए PA PAHHAFE, ये हमारा डी पे तीनों मौजूद हैं। तो यहाँ पे देखा जाएगा दोस्तों हमारा कुल मिलाकर के ये हमारा 243 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 243 बाद दोस्तों 244 नंबर क्वेश्चन, और 244 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया गया किसी कोड भाषा में 592 का अर्थ है ग्रेप्स are sweet और 374 का अर्थ है I like orange एवं 267 का अर्थ है ऑरेंज are sure. कौन सा अंक श्योर प्रदर्शित करता है? अब यहां से देख लेंगे तो यहाँ पे अगर देखें तो हमारा 592 का अर्थ है, यहाँ पे हम देखेंगे लिखेंगे तो GRAPES grapes are sweet, यहाँ पे हमने लिख दिया ग्रेप्स are sweet, तो हमने ग्रेप्स are sweet लिख दिया। फिर आगे लिखा 374, तो हमने 374 का अर्थ लिख दिया यहाँ से I like, तो I like orange, तो हमने यहाँ पे लिख दिया I like orange ORANGES orange, ये लिख दिया। अब आगे 267 का अर्थ है, यहाँ पे देख लीजिए 267 का अर्थ इसने क्या बताया है, ऑरेंज are sure, तो यहाँ पे हम लिख देंगे ORANGES orange are sure, यानी कि SOUR ये हो जाएगा। तो ऑरेंज are sure कौन सा अंक श्योर को प्रदर्शित करता है? श्योर को प्रदर्शित करने वाला हमको श्योर का निकालना है दोस्तों, SOUR का हमको ज्ञात करना है। इसके लिए क्या हो जाएगा, तो यहां से अगर हम देखें सबसे पहले देख लीजिएगा ऑरेंज, तो ऑरेंज हमारा यहाँ पे देख लीजिएगा ये दिया गया है और ऑरेंज हमारा यहाँ पे ये दिया गया है। तो दूसरा और तीसरा, तो दूसरा और तीसरे में देखें तो हमको कॉमन क्या मिल रहा है, यहाँ पे 7 ये मिल रहा है और 7 हमारा यहाँ से ये मिल रहा है, तो ऑरेंज के लिए 7 गायब हो गया। अब आर शब्द को देखें तो आर शब्द हमारा देख लीजिए ये मिल रहा है पहले तीसरे में और पहले में आर शब्द हमारा ये मिल रहा है, तो यहाँ पे 2 मिल गया कॉमन, यहाँ पे हमारा 2 मिल गया कॉमन। तो अब बचा श्योर के लिए यहाँ पे क्या बच रहा है 6, तो श्योर के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों 6 6 हमारा मौजूद है दोस्तों सी पे, तो 244 का हमारा देखा जाएगा दोस्तों तो सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 244 के बाद दोस्तों 245 नंबर क्वेश्चन, और 245 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है कि किसी कोड में 413 का अर्थ है ब्लैक is bold तथा इतने 97685 का अर्थ है bird like the blue sky और 10274 का अर्थ है peacock is blue and bold. तो यहाँ पे पूछा गया ब्लू को कौन सा अंक प्रदर्शित करता है, ये भी हमारा एनटीपीसी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। देख लिया जाए दोस्तों तो 413 हमारा 413 लिख लिया गया और आगे यहाँ पे देखा जाए तो BLACK black is bold, तो हमने लिख दिया ब्लैक is bold, हमने लिख दिया, ये हो गया। फिर आगे हमारा दिया गया है, आगे दिया गया 9766885, यहाँ पे अगर इसको देखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 97685 का अर्थ लिखा है यहाँ पे बर्ड, तो BIRDS birds like the, यहाँ पे हमने लिख दिया बर्ड्स लाइक the बर्ड्स लाइक the हमने ये लिख दिया birds like the blue sky, तो यहाँ पे BLU sky SKY ये हो गया। और फिर आगे कहा है 10274, 274 का अर्थ यहाँ पे हमारा दिया गया है पीकॉक, तो यहाँ पे PEACOCK, peacock is blue, तो हमने यहाँ पे लिख दिया peacock is blue, BLUE peacock is blue and, तो हमने एंड और यहाँ पे आगे लिख दिया बोल्ड, तो हमने यहाँ पे बोल्ड लिख दिया, तो ये हो गया। अब आगे हमको यहाँ पे बताना है ब्लू को कौन सा अंक प्रदर्शित करेगा। दोस्तों ये हमको ब्लू का निकालना है, तो देख लीजिए BLUE हमको इसको ज्ञात करना है, तो इसके लिए कौन सा अंक बनेगा। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ध्यान से यहाँ से हमारा ब्लू इसमें दिया गया है, ब्लू यहाँ भी दिया गया है, ब्लू यहाँ भी दिया गया है। तो अगर हम ब्लू का कॉमन देखें तो यहाँ से देख लीजिएगा हमको दूसरे और तीसरे में हमको कॉमन क्या मिलेगा। दूसरे और तीसरे में अगर हम कॉमन देखें तो ब्लू और ब्लू, यानी कि यहाँ पे दूसरे और तीसरे में हमारा कॉमन हो जाएगा, दोनों में यहाँ से मैच कराइए, दोनों में हमको कॉमन क्या मिल रहा है, यहाँ पे 5, यहाँ पे 5 नहीं मिलेगा, 8 भी नहीं मिलेगा, 6 भी नहीं मिलेगा, 7 भी नहीं मिलेगा और 9 भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे ब्लू और यहाँ पे ब्लू, तो यहाँ पे अगर देखा जाए 97685, 97685 और यहाँ पे 10274, 10274, तो यहाँ पे हमको कॉमन मिल रहा है दोस्तों। क्या मिल रहा है यहाँ पे देख लीजिए, 7 यहाँ से भी मिल रहा है और 7 हमारा यहाँ से भी मिल रहा है। तो यहाँ से हमारा दोस्तों देख लीजिएगा ब्लू इस जगह पे था और ब्लू हमारा यहाँ पे ये था, तो ब्लू के लिए हमारा कोड क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा। 7 हमारा सी पे दिया गया है, तो 245 का हमारा सी के साथ ही क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 245 के बाद दोस्तों 246 नंबर क्वेश्चन, और यहाँ से देख लीजिएगा क्वेश्चन में दिया ये गया है, कहा गया है कि एक विशिष्ट कोड में डॉक्टर्स are ethical को 9 2 1 के रूप में लिखा जाता है, मेडिसिन्स are costly को 5 2 6 के रूप में, और medicines are prescribed by doctors को 2 8 6 9 3 के जैसे लिखा जाता है, लिखा है, तो कौन सा अंक मेडिसिन को दर्शाता है। तो ये हमारा आरपीएफ कांस्टेबल 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे देख लीजिए डॉक्टर्स, तो हमने लिख दिया डॉक्टर्स, यानी कि डॉक्टर्स को हमने यहाँ पे लिख डॉक्टर्स are, तो हमने लिख दिया आर इथिकल, तो ETHICAL ethical, doctor are ethical को हमने लिख दिया 9 और यहाँ पे 2 और फिर यहाँ पे 1। फिर कहा गया मेडिसिन are costly, तो यहाँ पे हमने लिख दिया medicine SINES, medicine are, तो हमने लिख दिया आर कॉस्टली यानी COSTLY, medicine are costly को लिख दिया गया 5 2 6, ये हो गया। और फिर आगे लिखा है मेडिसिन, तो हमने लिख दिया medicines SCINES, medicines are, हमने यहाँ पे लिख दिया आर प्रेस्क्राइब्ड, तो यहाँ पे हमने लिख दिया Prescribed CRICRIBED, prescribed by doctors, हमने लिख दिया बाय डॉक्टर्स, डॉक्टर्स हमने ये लिख दिया। तो इसका कोड यहां से देख लीजिए क्या लिखा है, इसका कोड लिखा है 28693, ये हो जाएगा। तो मेडिसिन का हमको बताना है, तो मेडिसिन का हमको दोस्तों यहाँ पे बताना था। तो मेडिसिन के लिए अगर हम देखें तो देख लीजिए ध्यान से, तो यहां से देख लीजिएगा आर हमारा यहाँ भी मैच कर रहा, आर हमारा यहाँ भी मैच कर रहा, आर हमारा यहाँ भी मैच कर रहा। तो तीनों में अगर देखेंगे तो 2 हमारा यहाँ भी हो जाएगा, 2 यहाँ भी हो जाएगा, 2 हमारा यहाँ भी हो जाएगा। तो हमको ये तो काम खत्म। हमको मेडिसिन का निकालना है। तो मेडिसिन शब्द अगर देखा जाए, देख लीजिएगा मेडिसिन शब्द हमारा यहाँ पे, यहाँ भी मेडिसिन मैच कर रहा है और मेडिसिन दोस्तों हमारा यहाँ भी मैच कर रहा है। तो दूसरे और तीसरे में देखेंगे तो 6 आपको यहाँ पे मैच कर जाएगा, तो यहाँ पे हमारा 6 हो जाएगा, यहाँ भी हमारा 6 हो जाएगा। तो मेडिसिन शब्द के लिए हमारा क्या बन जाएगा 6, 6 हमारा दिया गया डी पे, तो 246 का हमारा डी के साथ ही क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 246 के बाद दोस्तों 247 नंबर क्वेश्चन, और 247 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया ये गया है, इस पे कहा गया कि एक विशेष कोडिंग भाषा में जिंजर is a root को 4123 लिखा जाता है, a tree has a root को 75422 लिखा जाता है और ट्री is green को 385 लिखा जाता है। तो कौन से अंक द्वारा रूट लिखा जाता है, ये बात हमको बतानी है। तो देख लेते हैं यहाँ पे सबसे पहले जैसे क्वेश्चन में लिखा है जिंजर, तो हमने लिख दिया GINGER ginger. आगे हम लिख देंगे is a root, ginger is a, आगे हमने लिख दिया रूट। इसको क्या लिखा जाता है कोड में, इसको 4123 लिखा जाता है। फिर आगे हमारा यहाँ पे देख लीजिएगा ए ट्री हैज, तो हमने लिख दिया ए ट्री हैज, तो यहाँ पे हमने लिख दिया has, a tree has a root, तो हमने यहाँ पे लिख दिया रूट ROOT। आगे यहाँ से देखेंगे a tree has a root को हम यहाँ पे क्या लिखेंगे 7575422 लिख दिया जाएगा। तो ट्री is green, तो यहाँ पे हम लिख देंगे tree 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 is green, तो हमने लिख दिया GREEN। Tree is green को इसने क्या बता दिया, इसने लिख दिया 385 लिख दिया जाता है। तो कौन सा अंक रूट को प्रयोग होगा, यानी कि इसके लिए प्रयोग हमको अंक बताना है, कौन सा अंक इसके लिए प्रयोग होगा। दोस्तों देख लीजिएगा सबसे पहले अगर हम देखें तो यहां से a tree has a root. अच्छा, तो यहां से अगर हम देखें ध्यान से, तो यहां से अगर हम देख लिया जाए दोस्तों हमको रूट शब्द का निकालना है। तो रूट शब्द का निकालने के लिए सबसे पहले आप देखिए ये ए और ये ए और ये ए के लिए कोड करेंगे तो यहां से 2 हटा दीजिए, 2 हटा दीजिए, 2 हटा दीजिए। फिर ट्री तो देख लीजिए ट्री हमारा यहाँ से ये हट गया और ट्री हमारा यहाँ से ये हट गया। तो यहाँ से ट्री ट्री, तो यहाँ से आप क्या हटाएंगे, 5 को हटाएंगे यहाँ से और 5 को हटा फेंकेंगे यहाँ से, ठीक है।
अब हमको रूट का निकालना है, हैज शब्द बचा, तो अब देखिए हैज, हैज अगर हम देखें तो हमको रूट निकालना है ना, तो रूट देख लीजिएगा, रूट शब्द हमारा यहाँ से देख लीजिएगा ये दिया गया है, तो ये हमारा रूट शब्द का ये हो जाएगा। यहाँ से भी देख लीजिएगा ये हमारा रूट का ये हो जाएगा। तो रूट रूट पहले और दूसरे में, पहला हमारा ये है, दूसरा हमारा ये है, इन दोनों में हमको कॉमन क्या मिलेगा, इन दोनों में कॉमन हमको पहला और दूसरा, तो पहला और दूसरा में देखिए हमको 4 मिल जाएगा दोस्तों। क्या क्या मिल जाएगा हमको, 4 मिल जाएगा। तो 4 हमने यहाँ से ये लिख लिया और यहाँ से 4 हमने यहाँ से देख लीजिएगा हमने ये 4 ये लिख लिया। तो रूट शब्द के लिए हमको क्या मिल जाएगा, 4, 4 हमारा दिया गया ए पे, तो 247 का हमारा ए के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 247 के बाद दोस्तों हमारा 248 नंबर क्वेश्चन, और 248 नंबर क्वेश्चन हमारा देख लीजिए दिया गया है। इस पे कहा गया है कि किसी कोड में रोजेस are red को 506 लिखा गया और वायलेट are blue को 195 लिखा गया और blue and red are few को 31405 लिखा गया, तो कौन सा अंक फ्यू दर्शाता है। ये भी हमारा एनटीपीसी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे देख लीजिए इसने जो भी लिखा है ROSES, roses are यहाँ पे रेड, तो इसके लिए इसने क्या कोड बता दिया है, इसके लिए 506 बताया है। फिर अगर हम देखें तो वायलेट VIOLETS यानी कि वायलेट्स are blue, तो violets are blue BLUE, violets are blue को हम देखेंगे तो यहाँ पे 195 हो जाएगा। और फिर यहाँ पे अगर देखेंगे तो ब्लू, तो यहाँ पे हमने लिख दिया ब्लू एंड रेड, तो हमने लिख दिया ब्लू एंड रेड, तो हमने blue and red, blue and red are few, तो यहाँ पे हमने लिख दिया are few, तो FEW ये हो गया। इसके लिए कोड देखेंगे 31405 ये हो गया। हमको निकालना क्या है दोस्तों, फ्यू शब्द का निकालना है। तो फ्यू हमारा देख लीजिए कि यहाँ पे ये दिया गया है और फ्यू हमारा कहीं पे मौजूद नहीं है। तो देखिए सबसे पहले देखिए आर हमारा यहाँ पे है, आर हमारा यहाँ पे है, आर हमारा यहाँ पे है। तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे दोस्तों, देख लीजिए 5 हमारा यहाँ पे है, 5 हमारा यहाँ पे है, 5 हमारा यहाँ पे है, निकल भागा, हमने निकाल के फेंक भगाया उसको, ठीक है। अब अगर देखें रेड, तो रेड में अगर देखा जाए तो दोस्तों ब्लू, तो सबसे पहले आप ब्लू को देख लीजिएगा, तो ये यहाँ से देख लीजिएगा ब्लू हमारा ये हो जाएगा, यहाँ से ब्लू ये और यहाँ से भी ब्लू हमारा ये हो जाएगा। दूसरे तीसरे में देख लीजिएगा, दूसरे तीसरे में हमारा ये हो जाएगा, हमारा ब्लू, ये ब्लू हो गया और यहाँ भी हमारा ये ब्लू हो गया। अब देखेंगे रेड, तो रेड शब्द के लिए देख लीजिएगा ये हमने यहाँ से रेड कर दिया और यहाँ से हमने रेड को इस प्रकार से बना दिया, यहाँ से हमने रेड को ऐसे किया और यहाँ से हमने रेड को ये कर दिया। तो रेड के लिए पहले और चौथे, पहला और चौथा में यहाँ पे देख लीजिए हमारा ये क्या हो जाएगा, 0 हमारा क्या हो जाएगा इसके लिए, ये हमारा इसके लिए ये बन जाएगा 0।
यहाँ से भी अगर हम देखेंगे तो ये हमारा 0, ये हमारा ये इस प्रकार से 0 के लिए बन जाएगा, ठीक है। तो अब आगे यहाँ पे हमारा बच्चा क्या, एंड बचा और फ्यू बचा। एंड के लिए दोस्तों अब देख लीजिएगा, अब यहाँ पे एंड तो कहीं है नहीं, तो यानी कि एंड और फ्यू में हम निर्धारित नहीं कर पाएंगे दोस्तों कि फ्यू के लिए 3 होगा कि 4 होगा, तो कुल मिला के मालूम नहीं किया जा सकता। ये हमारा 248 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमने सब कुछ तो गैप कर दिया, अब फ्यू बचा एंड बचा, अब एंड और फ्यू और किसी में कॉमन है नहीं तो ये हमारा बनेगा नहीं। तो अब हो सकता है फ्यू के लिए 3 भी हो सकता है, हो सकता है 4 भी हो सकता है, तो कुल मिला के इसको मालूम नहीं किया जा सकता। 248 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। और आगे देखेंगे 249 नंबर क्वेश्चन, और यहाँ से देख लीजिए इसमें दिया गया है, इस पे कहा गया कि यदि red yellow and pink are colour को 501289 के रूप में लिखा है तो पिंक is bad को 640 और yellow and red are good को 21597, तो कौन सा अंक रेड के लिए प्रयोग किया जाएगा। यहां से भी काम वही करेंगे, देख लेते हैं। सबसे पहले इसने क्या लिखा दोस्तों, रेड हमने लिख दिया रेड, येलो एंड, तो हमने आगे LOYELLO and, तो हमने लिख दिया एंड, फिर यहाँ पे पिंक, तो हमने पिंक रख दिया, आर कलर, तो हमने यहाँ पे आर कलर लिख दिया, COLLOUR are colours. तो इसके लिए कोड हमारा लिखा है 515151 नहीं 501 501 289 289 हमने ये लिख दिया। फिर पिंक is bad, तो यहाँ पे हम लिख देंगे पिंक, तो हमने हमारा हो गया पिंक is यहाँ पे हो गया बैड। पिंक is bad का हमने अगर देखें तो हमारा हो जाएगा 640 हो जाएगा। फिर आगे लिखा है येलो, तो हम YELLOW yellow and red, तो हमने लिख दिया yellow and red, yellow and red are good, तो हमने लिख दिया are good. तो यहाँ पे हमारा ये हो गया। तो इसके लिए अगर हम कोड करें 21597 21597 हो जाएगा। दोस्तों हमको क्या निकालना है, रेड का निकालना है। तो देख लीजिए रेड हमारा यहाँ पे दिया गया, रेड हमारा यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले देखें तो इन तीनों में हमको क्या मिल जाएगा, तीनों में देख लीजिएगा हमको is is नहीं दिया गया है। अच्छा, तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिएगा आर, तो हमने यहाँ से आर को ये भगाया, आर को यहाँ से ले लिया, आर ले लिया। तो इनमें दोनों में देखेंगे तो यहाँ से हमारा एक मिल जाएगा, हमने एक को भगा दिया। फिर उसके बाद देखेंगे, अभी देखना, अभी यहाँ से देख लीजिएगा कुल मिलाकर के हमको रेड का भी निकालना है, ठीक है ना। तो अब यहाँ से देख लीजिएगा रेड भी यहाँ पे पहले वाले मिल रहा है और यहाँ भी रेड हमको मिल रहा है। तो यहाँ से देख लीजिएगा तो यहाँ पे हमारा देखिए 2 भी मैच कर रहा है, यहाँ भी 2 मैच कर रहा है, और 9 भी हमारा मैच कर रहा है, 9 भी मैच कर रहा है, देखिए 9 भी मैच कर रहा है, 9 भी मैच कर रहा है, 5 भी मैच कर रहा है, 5 भी मैच कर रहा है, तो ऐसे ही देखें तो ये हमारा एंड भी मैच कर रहा है, यहाँ से भी हमारा एंड मैच कर रहा है, फिर येलो भी मैच कर रहा है, देख लीजिएगा यहाँ से हमने येलो को भी मैच करा दिया, यहाँ से भी येलो को मैच करा दिया। तो कुल मिलाकर के अब ये सारे मैच हो जाएंगे। तो हम ये इसमें से क्लियर नहीं कर पाएंगे दोस्तों, रेड के लिए 2 होगा कि 1 होगा कि 5 होगा कि 9 होगा, ये क्लियर नहीं निकाला जा सकता, तो यानी कि निर्धारित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन हमारा 249 का डी के साथ ये भी क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे हम लोग 250 नंबर, और दोस्तों आज के पार्ट का ये हमारा अंतिम क्वेश्चन होगा। और दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो और सीरीज हमारी बेहद ही महत्वपूर्ण और बहुत अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो और ये सीरीज हमारी पसंद आ रही हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा। साथ में दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां से उन सभी का लिंक मिल जाएगा जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका कोई भी प्रकार का राय या सुझाव हो तो आप हमें अपनी राय और सुझाव कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा आज का ये अंतिम क्वेश्चन, और यहाँ से देख लीजिए दिया ये गया है कि एक कोड भाषा में कॉस्टली डाइनिंग टेबल को INOB और CP के जैसे लिखा है और can not buy table को ESANDQ के जैसे लिखा है, तो टेबल को किस तरह लिखा जाएगा। ये भी हमारा NTPC 2016 के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पे देख लीजिए लिखा है कॉस्टली, तो हमने लिख दिया यहाँ पे कॉस्टली डाइनिंग, तो यहाँ पे हमने लिख दिया DINING। Costly dining table, तो हमने लिख दिया TABLE। Costly dining table को लिख दिया है AN, फिर आगे OB और फिर आगे हमारा CP, हमने ये लिख दिया। फिर आगे देखेंगे can not, तो हमने यहाँ पे लिख दिया can not buy table, तो BUY यानी कि can not buy table, तो यहाँ पे हमने लिख दिया can not buy BUY table TABLE। Can not buy table को इसने क्या बताया है, इसने बताया है ES, तो हमने ES रख दिया, फिर AN, फिर यहाँ पे DQ, तो हमने DQ रख दिया। तो हमको टेबल शब्द के लिए बताना है कोड के टेबल शब्द के लिए हमारा क्या वैल्यू आ जाएगा, तो टेबल, तो यहाँ पे देख लीजिएगा can not buy table, तो यहाँ से हमको टेबल का निकालना है। तो सबसे पहले अगर देखें तो देख लीजिए टेबल शब्द हमारा यहाँ पे ये है पहले वाले में, और दूसरे वाले में भी हमारा यहाँ पे ये है। पहले और दूसरे में हमारा टेबल कॉमन मिल गया, तो दोनों में अगर हम यहाँ पे कॉमन देखें, दोनों में हमारा कॉमन क्या हो जाएगा, ये AN हो जाएगा, यहाँ से भी हमारा AN हो जाएगा, तो टेबल के लिए हमारा AN code हो जाएगा। तो 250 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। होप सो दोस्तों आपको अभी तक मेरे द्वारा बताए गए ये सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। अगर दोस्तों थोड़ा सा भी आपके वीडियो सीरीज का कोई भी पार्ट थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल घंटी जरूर दबा लीजिएगा। साथ में दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। दोस्तों आप अपनी राय और सुझाव भी हमें दे सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें अपनी राय और सुझाव दीजिएगा। और तो दोस्तों चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।